ये सर ने बहुत ज़रूरी बात, ये टॉपिक इसलिए निकाला गया क्योंकि आयुर्वेद में योग रत्नाकर में बोला है दिन में जैसे आप अग्निहोत्र यज्ञ करते हो, दो बार अग्निहोत्र यज्ञ दिन में किया जाता है, वैसे ही दो बार पेट में आप भोजन भी डालो, एक सूर्योदय के एक प्रहर मतलब तीन घंटे बाद, जैसे सर ने बताया साढ़े दस से ग्यारह का टाइम, और एक लगभग आपका छः सात बजे जब सूर्यास्त हो चुका हो उस टाइम पे। तो न, सर हम नाश्ते की बात कर रहे थे, नाश्ते में कुछ आजकल जैसे आपने बोला रेडी टू ईट प्रोडक्ट तो अच्छे हैं नहीं, बट फिर भी हम कुछ वेराइटीज़ देखते हैं जो लोग नाश्ते में बार बार खाते हैं और फिर वो सोचते हैं कि मुझे fatty liver क्यों आया। जैसे चाय चपाती, दूध अंडा या ब्रेड दूध, इस टाइप के जो सर नाश्ते हैं, क्या ये liver पे की हेल्थ पे इम्पैक्ट डालते हैं?
ऐसे एक ही चीज़ को हम लोग पॉइंट आउट नहीं कर सकते, लेकिन हमें यह देखना है कि नाश्ते के लिए जो चीज़ हमने खाई थी, हमें तीन वर्ड हमने देखे थे, गुरु, स्निग्ध और द्रव।
हाँ।
तो जो चीज़ मैं खा रहा हूँ वो पचने में उसमें ज़्यादा चिकनाहट या चिपचिपापन है क्या, तो ब्रेड में है क्या, तो डेफिनेटली है।
ओके।
चपाती में है क्या, तो डेफिनेटली है।
हम्म
और वो पचने में भारी है क्या और उसमें ज़्यादा चिपचिपाहट है क्या, तो ऐसी अगर उस चीज़ में चिपचिपाहट ज़्यादा है तो उसमें वो मुझे नहीं खाना चाहिए। तो खाना क्या चाहिए इसके बारे में भी शायद मेरे ख्याल से थोड़ी सी चर्चा यहाँ पे करना उचित होगा। तो आप क्या खा सकते हो कि जिससे आपका पेट भरा रहे और आपको तुरंत खाने की इच्छा न हो।
हम्म हम्म।
तो ऐसे इसमें जो लाजा होता है या फिर उसको धान का लावा बोलते हैं, पफ्ड राइस या पॉप्ड राइस, ये ऐसी चीज़ें आप खा सकते हो। वैसे ज्वार का भी बनता है, पॉप्ड ज्वार भी बनता है, हाँ पॉप ज्वार या पप ज्वार, उसको भी आप खा सकते हो।
पफ्ड ज्वार,
तो ये पचने में हल्का होता है, ये स्निग्ध नहीं है, ये लघु है, ये रुक्ष है, तो ये आपके liver के लिए अच्छा अच्छा है, ऐसे हम लोग कह सकते हैं।
ओके।
प्रोटीन्स के बारे में अगर हम लोग बात करें तो प्रोटीन हमारे बॉडी के लिए ज़रूरी है। तो अलग-अलग जो दालें होती है उसमें मूंग की दाल हो गई, मसूर की दाल हो गई, उसका हम लोग सूप बना सकते हैं जिसको आयुर्वेद में यूष कहा गया है।
यूश।
और उसमें भी कटु रसात्मक जो त्रिकटु होता है, जिसके बारे में मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, सोंठ था, मिरी था, पिपली था, ये इसका छोक लगाते हैं उसमें और ऐसा उसका सूप जैसे बना के वो पीते, तो उसका आप प्रयोग कर सकते हैं।
ओके।
और एक चीज़ जो होती है जिसे खमीर कहा जाता है या फिर जिसे साउथ में अमली कहा जाता है, महाराष्ट्र में भी उसका प्रयोग होता है।
हम्म।
और ये जो होता है वो अलग-अलग चीज़ों को फर्मेंट करके बनाया जाता है।
खमीर, ओके।
खमीर जो होता है उसको अमली कहा जाता है और अमली मतलब फर्मेंटेशन, ऐसे तो ऐसे बनाया जाता है।
ओके।
तो ये जो अलग-अलग मिलेट्स होते हैं, अब ये मिलेट्स क्या है, ये अभी फिलहाल जो चल रहा है ये इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स चल रहा है, आपको शायद हमारे दर्शकों को पता होगा।
हम्म।
तो इस मिलेट्स में अलग-अलग चीज़ें आती है। इसमें हमारा जो ज्वार होता है, बाजरा होता है, रागी या नाचनी जिसे हम लोग कहते हैं, ये आता है, कोदो आता है, सावा आता है, उसके बाद फॉक्सटेल मिलेट जो होता है, ऐसे लिटिल मिलेट, ऐसे अलग अलग मिलेट्स आते हैं। तो इस मिलेट को हम लोग भिगो के रख, पहले भिगो के रखना है छः से आठ घंटे तक, बाद में पंद्रह से बीस मिनट तक उसको अच्छी तरह से पकाना है और बाद में इसको अच्छी तरह से पक जाने के बाद एक मिट्टी के बर्तन में छः आठ घंटे तक इसके ऊपर कॉटन का या मलमल का कोई तो कपड़ा लगा के बांध देना है और उसको छः आठ घंटे तक रखना है, फर्मेंट होने देना है छः आठ घंटे तक, जिससे वो ज़्यादा खट्टा नहीं होगा।
फर्मेंट होने देना।
और उसके बाद तैयार होने वाली ये जो खमीर या अमली जिसे कहते हैं, उसको अगर हम लोग लेते हैं तो इससे हमारे बॉडी में गुड बैक्टीरियाज बढ़ते हैं और अलग अलग तरह के गुड बैक्टीरियाज बढ़ते हैं।
ओके। हम्म हम्म।
महाराष्ट्र में इसको अम्बिल कहा जाता है, लेकिन क्या होता है कि अम्बिल करते वक्त बहुत से लोग क्या करते हैं, आटे का प्रयोग करते हैं, जो पूरा जो धान्य होता है उसका प्रयोग नहीं करते और उसमें तुरंत उसको खट्टा करने के लिए तुरंत उसमें दही या फिर छाछ डाल देते, तो वैसे नहीं करते, वैसे नहीं करना है।
अच्छा।
उससे क्या होता है कि हमें सिर्फ लैक्टोबैसिलस मिलेगा, हमें उस ग्रेन में नेचुरली जो बढ़ने वाले माइक्रो ऑर्गेनिज्म से जो लैक्टोबैसिलस से कहीं अलग है वो हमें मिलने चाहिए और उसके लिए हमें उसको नेचुरली फर्मेंट होने देना ज़रूरी है।
हम्म हम्म हम्म।
इसलिए छः से आठ घंटे उसको भिगो के रखो, बाद में पंद्रह से बीस मिनट तक उसको अच्छी तरह से पकाओ। पक जाने के बाद छः से आठ घंटे उसको और आपको छोड़, वैसे ही छोड़ देना है। और बाद में अगर आप लोग ब्रेकफास्ट के टाइम पे इसको लेते हैं तो ये बहुत अच्छी तरह से आपके बॉडी में लार्ज इंटेस्टाइन में जो आपका ये होता है माइक्रोबायोम होता है, उसको स्वस्थ रखने में मदद करता है। और लीवर डिसीज से लेके डायबिटीज़ हो गया, इवन कैंसर, ऐसी बहुत सी बीमारियों में ये बहुत आवश्यक है, इसलिए इसका प्रयोग हमें ज़रूर करना चाहिए।
सर लाइफस्टाइल से रिलेटेड और एक दो मैं सवाल आपसे पूछना चाहूँगा, जैसे कि कई लोग, आपने अभी दही और बाकी खान पान की तो चीज़ें बताई ही, कई लोग दिन में बार बार खाना पसंद करते हैं, एक ये चीज़ का लीवर पे कितना इम्पैक्ट होता है, और कई लोग रात का जो बचा हुआ बासी खाना होता है वो नाश्ते या दोपहर या रात को खाते हैं, क्या ये दो चीज़ें लीवर पे इम्पैक्ट डालती हैं?
ये दो दो चीज़ें लीवर पे इम्पैक्ट डाल सकती है, क्योंकि भैषज्य रत्नावली नाम के ग्रंथ में बताया गया है कि जो चीज़ें पर्युषित होती है, मतलब जो चीज़ें स्पेशली अगर वो नॉनवेज हो, बासी।
बासी।
अभी और एक चीज़ है, मैं यहाँ पे ये भी चीज़ बताना चाहूँगा कि हम लोग बड़े बड़े होटल में जाते हैं और वहाँ पे जाके नॉनवेज खाते हैं और उसमें हम लोग गर्व महसूस करते हैं कि बाहर होटल में जाके हमने नॉनवेज खाया।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन मेरे एक पेशेंट है जो शेफ है, उन्होंने ये चीज़ मुझे बताई कि होटल में जो नॉनवेज होता है वो कम से कम एक हफ्ते पुराना होता है।
ओहो, एक हफ्ता कम से कम।
मैं कम से कम कहता हूँ एक हफ्ता कम से कम। वो कभी-कभी बहुत कम ही ऐसे होटल हो गए वो वो फ्रोजन करके रखते हैं, वो कभी-कभी डेढ़ महीना पुराना भी हो सकता है।
हाँ।
तो ऐसे जो, और होटल में जाने के बाद हम लोग ये नहीं सोचते कि मैं होटल में जाके बासी खा रहा हूँ, ऐसे आपको ध्यान में नहीं आएगा कभी भी।
फ्रेश मिल रहा है, गर्म करके मिल
फ्रेश मिल रहा है ऐसे हमको लगता है। तो होटल में जाके लोग पैसे दे के बासी खाते हैं।
<laughs> हम्म।
तो एक बार आप घर पे, घर को समझो दोपहर में बनाई हुई चीज़ आप शाम को खा लेंगे वो ठीक है। जिस आयुर्वेद में ऐसे बताया गया है कि जो पिछली रात में जो बना था, पिछले दिन जो बना था और बीच में रात चली गई है, ऐसी चीज़ें आमतौर पे नहीं खानी चाहिए।
हम्म हम्म हम्म।
कभी कभार गलती से आपने खा लिया तो उतनी बड़ी बात नहीं है, लेकिन पैसे देके होटल में जाके बासी खाना ये तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तो ऐसी मूर्खता से हमें निश्चित बचना चाहिए, ऐसे मैं सोचता हूँ। तो ये नहीं हमें करना चाहिए। बार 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 अगर हम लोग खा रहे हैं,
उसी को विषमासन या अजीर्णासन बोलते हैं क्या?
उसको ही अजीर्णाशन कहते हैं। उसको ही एक बार में ज़्यादा खाना इज़ अध्यशन, और पहला भोजन पचा नहीं है उससे पहले खा लेना इज़ अजीर्णाशन।
उसको अजीर्णासन। जी जी।
तो जो पहले खाया हुआ है आपका जो भोजन है वो अब तक आपके स्टमक में, मतलब अब तक आपके जठर में अभी है, वो उसका कुछ ना कुछ कन्वर्जन हो चुका है, वो पूरी तरह से कन्वर्जन नहीं हो रहा है और अभी वो आगे जाने के लिए तैयार है। मतलब एक एम्प्लॉय है, समझो एक सिंपल एग्जांपल देके मैं इस चीज़ को बताऊंगा कि आप किसी ऑफिस में काम कर रहे हो, आपके ऑफिस का टाइम है 10 से 6 बजे तक सब, और साढ़े पाँच बजे बॉस आता है और आपको कहता है कि ये दो फाइल है, आपको चाहे आठ बजे तक बैठना पड़ेगा, ये दो फाइल भी आज ही आपको निपटानी है।
जी।
तो आपकी फीलिंग कैसे होगी? आपको ऐसे लगेगा कि आप मतलब खुशी-खुशी तैयार होगे उसके लिए? नहीं, तो हमारी बॉडी कैसे खुशी-खुशी तैयार हो जाएगी? इसलिए पित्त प्रकृति के कुछ लोग होते हैं जिनको बार-बार भूख लगती है, तो वो अगर कुछ थोड़ा बहुत खा लेते हैं वो तो वो, वो बात अलग है, लेकिन तीन घंटे के दो-दो घंटे में तो बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। तो ये एक बात हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए। इसलिए जो नियम थोड़ी देर पहले कहता है कि याम मध्य न भोक्तव्यम, तीन घंटे के अंदर नहीं खाना चाहिए और छह घंटे से ज़्यादा दिन के समय में हमें हमारा जो पेट होता है उसको खाली नहीं रखना चाहिए। तो इस ये जो नियम है यही यहीं पे भी वो पर्याप्त है। बार बार खाना ये चीज़ हमारे लिए अच्छी नहीं है।
ठीक है सर, इतनी सारी हमने गलतियां देखी कि कई लोग रात में भी लेट से खाते हैं, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं लीवर ख़राब करती हैं। बार बार खाना और खाने की जो सर ने गलतियां बताई वो हम करते हैं और फिर सोचते हैं कि यार बिना दारू के लीवर कैसे ख़राब हो गया। आप सोचे कि इतनी सारी बातें करने की क्या ज़रूरत है, क्योंकि हम खोद खोद के उन चीज़ों को निकालने की कोशिश कर रहे हैं जो गलतियां कहीं ना कहीं आपके लीवर को ख़राब कर रही हैं और लीवर की खराबी आपके पूरे शरीर का सत्यानाश कर सकती है। अब आगे का सवाल मेरा सर के लिए ये रहेगा कि सर ठीक है, सपोज कि कोई आदमी ये सारी गलतियां करता है या इनमें से कुछ गलतियां करता है, तो एग्जैक्टली उसके शरीर में होता क्या है जिससे कि लीवर खराब हो जाता है, प्लीज़ आप वो बताइए।
फिर एक बार बॉलीवुड का सहारा लेंगे, गलती की है तो भुगतनी पड़ेगी।
हाँ।
ओके, बॉलीवुड बहुत सी चीज़ें हमें सिखाता है, तो आपने गलती की है तो आपके liver को भुगतना पड़ेगा।
ओके,
क्या भुगतना पड़ेगा, किस तरह से भुगतना पड़ेगा, इसके ऊपर आते हैं। हमने थोड़ी देर पहले भी देखा था कि जब किसी चीज़ में फैट संचित होने लगता है तो वो फूलने लगता है। liver में नॉर्मली फैट होता है क्या? तो इसका आंसर यस है, liver में नॉर्मली 5% तक फैट होता है, 95% liver के बाकी टिश्यूज होते हैं।
five percent,
तो जब 5% से ज़्यादा फैट होने लगेगा तो कुछ अलग चीज़ें उसमें दिखने लगेगी।
ओके,
फॉर एग्जाम्पल, अभी हमारी जिस चीज़ में ज़्यादा फैट होता है वो चीज़ चमकने लगती है।
राइट,
अभी जो अगर मैंने, मैं यहाँ पे बैठा हूँ, मैं अगर मेरे चेहरे को ऑयल लगाता हूँ तो मेरा चेहरा और चमकने लगेगा, ग्लो आएगा उस पर। तो उसी तरह से नॉर्मली जब हम लोग सोनोग्राफी में liver देखते हैं तो वो ब्लैक कलर का, ग्रे कलर का इस तरह से दिखना चाहिए। liver में फैट की मात्रा ज़्यादा होने की वजह से ये liver ब्राइट दिखने लगेगा, सोनोग्राफी में ज़्यादा उभर के आएगा। तो इसको बोलते हैं कि bright echo echotexture of the liver. तो इस तरह से दिखना शुरू हो जाता है। तो सिर्फ ये फैट यहाँ पे होने से क्या होता है, liver की जो सेल होती है उसमें समझो अभी ये एबनॉर्मल सेल तैयार हो गई जिसमें फैट ज़्यादा है, तो बेसिकली बॉडी क्या करती है कि इस एबनॉर्मल सेल को नॉर्मल सेल से अलग करना चाहती है बॉडी।
ठीक है,
और इनको अगर अलग करना चाहती है तो यहाँ पे समझो नॉर्मल सेल है, यहाँ पे एबनॉर्मल सेल है, तो दोनों के बीच में एक बाउंड्री तैयार होने लगती है जिसको हम कहते हैं स्कैरिंग।
स्कैरिंग,
हाँ, स्कैरिंग मतलब वहां पे घाव तैयार होना। तो धीरे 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 वहां पे स्कैरिंग होने लगता है। और एक चीज ये liver में होने वाली चीज है, जब liver में इस तरह से हमने देखा था कि ग्लूकोज के मेटाबॉलिज्म में, मतलब शुगर के मेटाबॉलिज्म में भी liver का महत्वपूर्ण रोल है।
ओके,
तो जब ऐसे होगा कि शुगर का मेटाबॉलिज्म liver में गड़बड़ा रहा है तो उसकी वजह से क्या होगा, तो इंसुलिन रेजिस्टेंस नाम की एक चीज डेवलप होती है। इंसुलिन रेजिस्टेंस मतलब क्या कि बॉडी में इंसुलिन है लेकिन वो ठीक से काम नहीं कर पा रहा है, उसको रेजिस्टेंस आ रहा है क्योंकि liver के सेल्स में फैट ज्यादा है, उसकी वजह से शुगर उसको नहीं मिल पा रही है, इसलिए बॉडी इंसुलिन ज्यादा मात्रा में तैयार करना शुरू करती है।
liver,
इसको कहते हैं इंसुलिन रेजिस्टेंस। तो जब ये इंसुलिन रेजिस्टेंस ज्यादा मात्रा में होगा तो बॉडी और ज्यादा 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 इंसुलिन निर्माण करेगी, जिसका इफेक्ट हमारे पैनक्रियाज पे होगा। और पैनक्रियाज एक टाइम ऐसा आएगा कि पैनक्रियाज ज्यादा इंसुलिन बना नहीं सकता है और हमें डायबिटीज हो जाएगा। तो liver में फैट डिपॉजिट होना ये पहले से शुरू होता है, बाद में जाके हमारी शुगर बढ़ने लगती है जब पैनक्रियाज हमारा ऑलमोस्ट 80-90% तक खत्म हो जाता है। तो ये एक चीज हो गई। हमने ये भी देखा था जब हम लोग फ्रुक्टोज खाते हैं तो उस फ्रुक्टोज का डाइजेशन होते हुए ट्राइग्लिसराइड्स बॉडी में तैयार होते हैं।
राइट,
तो ये ट्राइग्लिसराइड्स भी बॉडी के लिए हार्मफुल होते हैं और ये ज़्यादा मात्रा में बढ़ने वाला फैट फिर बाद में जाके हमारे जो ब्लड वेसल्स होते हैं उनमें चला जाता है, उसको ये डिस्टर्ब करने लगेगा, वहाँ पे ये एक तरह से ऑब्स्ट्रक्शन या अवरोध निर्माण करने लगेगा, जिसको हम लोग एथेरोस्क्लेरोटिक चेंजेस बोलते हैं।
ओके।
तो उसके कारण क्या होगा कि अंदर से जाने वाला जो ब्लड है उसको ऑब्स्ट्रक्शन आने के कारण ब्लड प्रेशर बढ़ने लगेगा।
ठीक है।
तो हमने दो तीन चीज़ें देखी, हमने ज़्यादा फैट खाया, वो हमारे liver में एक्यूमुलेट हुआ, उसके कारण हमारा वजन बढ़ने लगा, उसके कारण हमें डायबिटीज़ जैसी कंडीशन डेवलप हो गई या फिर इंसुलिन रेजिस्टेंस डेवलप हो गया, उसी के कारण हमारा ब्लड प्रेशर भी बढ़ने लगा।
हाँ हाँ। बढ़ना।
तो हम लोग बात तो बेसिकली कर रहे थे fatty liver डिसीज की, लेकिन ये जो पूरी जो शरीर में घटने वाली जो घटना है उसको मेटाबॉलिक सिंड्रोम या फिर सिंड्रोम एक्स ऐसे कहा जाता है।
हम्म हम्म। Okay.
So all these parts of metabolic syndrome और उसका जो एक पार्ट है, जो इनिशियल पार्ट है, वो liver में शुरू होता है and that is very much important. और एक चीज ज्यादा होती है, हमारे liver में जो बाइल उसमें होता है उसमें बाइल सॉल्ट होता है, मतलब liver से निकलने वाला जो पित्त होता है उसमें बाइल सॉल्ट होते हैं, बाइल पिगमेंट होते हैं और साथ में कोलेस्ट्रॉल होता है। तो जब ज्यादा मात्रा में कोलेस्ट्रॉल बढ़ने लगेगा या ज्यादा मात्रा में फैट बढ़ेगा और बाइल उसकी तुलना में कम होगा, तब वो पित्त भी गाढ़ा होने लगता है और उसके कारण गॉलस्टोन होना शुरू होता है।
हम्म हम्म।
तो गॉलस्टोन भले ही होते गॉल ब्लैडर में है, लेकिन गॉलस्टोन बेसिकली liver में जो रेशो है कोलेस्ट्रॉल और बाइल पिगमेंट्स का, वो डिस्टर्ब होने के कारण गॉलस्टोन होते हैं। तो ये एक ही चीज से इतनी सब अलग-अलग चीजें होती है। एक चीज और यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि हमने देखा है कि liver में ज्यादा फैट है, तो liver में सिर्फ ज्यादा फैट होने से तकलीफ नहीं होती है उतनी।
जी।
एक्चुअल प्रॉब्लम कहाँ पे आती है? एक्चुअल प्रॉब्लम को कहा जाता है नैश, एन ए एस एच। तो एक हमने देखा N A F L D, non alcoholic fatty liver disease, तो liver में फैट है, दैट इज वन थिंग. और इस फैट की वजह से जब हेपेटाइटिस डेवलप होने लगता है, मतलब इन्फ्लेमेशन शुरू होकर liver की सेल मरने लगती है,
सु इन्फ्लामेशन मतलब सूजन होना।
सूजन होना, और उसमें ज्यादा मात्रा में उष्णता वहां पे डेवलप होकर उसके कारण liver की जो अच्छी वाली सेल है वो मरने लगती है, तब इसको हम लोग कहते हैं नैश या नॉन अल्कोहलिक स्टीएटोहेपेटाइटिस।
हम्म हम्म।
आयुर्वेद के संदर्भ में अगर हम लोग इसको देखें तो आयुर्वेद में प्लीहोदर नाम का एक व्याधि बताया गया है। बेसिकली प्लीहोदर ये उदर नाम के व्याधि का एक टाइप है, लेकिन उदर में क्या होता है कि पेट में पानी भर जाता है और उसकी वजह से अलग अलग liver के जो फेल्योर होता है उसकी वजह से पेट में पानी होता है और और भी कई कई अलग अलग चीज़ें इसमें होती है, मतलब खून की उल्टी होना, ऐसी सब अलग अलग चीज़ें होती है जो पोर्टल हाइपरटेंशन की वजह से होती है। तो इसको आयुर्वेद में उदर कहा गया है। इस उदर की जो इनिशियल स्टेज होती है इसमें अलग अलग, तो उसमें पेट में पानी होगा ऐसी नहीं, लेकिन अलग अलग सिम्टम दिखेंगे। इसमें एक वैरायटी है प्लीहोदर।
ओके।
अब आयुर्वेद में यकृत और प्लीहा ऐसे दो अवयव बताए गए हैं। एक यकृत मतलब liver जो होता है वो हमारे स्टमक के राइट साइड में रहता है और स्प्लीन जो होती है वो हमारे स्टमक के लेफ्ट साइड में रहती है। आयुर्वेद का कहना ऐसा है कि ये दोनों ऑर्गन अलग अलग है, लेकिन दोनों ऑर्गन को दूषित करने वाले हेतु सिमिलर है। ये दोनों ऑर्गन डैमेज होने के बाद जो निर्माण होने वाले लक्षण है वो सिमिलर है। ऐसा क्यों है? क्योंकि ये दोनों ऑर्गन रक्त व स्रोतस का मूल स्थान है। हमारे बॉडी में जो ब्लड है उसके हेडक्वार्टर से, ऐसे आयुर्वेद का कहना है। तो जिस तरह से प्लीहोदर होगा उसी तरह से अगर राइट साइड में लक्षण डेवलप होते हैं या संप्राप्ति घटित होती है तो उसे हम लोग यकृतोदर कहते हैं। तो इसमें होता क्या है कि कफ और पित्त बढ़ाने वाले जो हेतु होते हैं, तो जो कुछ हेतु जिसके बारे में हमने विस्तृत चर्चा ऑलरेडी की है, तो ऐसे हेतु होने के कारण, मतलब जो हेतु विदाह उत्पन्न करते हैं, मतलब इन्फ्लेमेशन निर्माण करते हैं, और जो हेतु अभिष्यंद बढ़ाते हैं, मतलब जैसे मैंने कहा था ट्रैफिक जैम जैसी सिचुएशन, ट्रैफिक जैम liver में करने वाले ऐसे जो हेतु होते हैं वो बेसिकली कफ और पित्त को बढ़ाने वाले हेतु।
तो जलन पैदा करने वाले और ट्रैफिक पैदा करने
इन हेतुओं के कारण बॉडी में जो रक्त है वो दूषित हो जाता है और अभिसंधि गुण के कारण liver में ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है और उसकी वजह से liver की कोशिकाएं फूलने लगती है और उसकी वजह से हमारा liver अच्छी तरह से रक्त धातु की निर्माण नहीं कर पाता और उसकी वजह से रक्त पूरी बॉडी में घूमता है।
ओके।
तो उसकी वजह से हमें चुस्ती फुर्ती लगना, ये सब चीज़ें, ऐसी बहुत सी चीज़ें, हमारा हमारी स्किन कैसी है, आ, हम किसी चीज़ पे फोकस कर पा रहे हैं नहीं, ये सभी चीज़ें आयुर्वेद के हिसाब से रक्त धातु पे निर्भर होती है। हमारा अटेंटिवनेस कितना है ये भी रक्त धातु के ऊपर डेवलप निर्भर करता है, ऐसे आयुर्वेद कहता है। तो ये सब चीज़ें हो जाने की वजह से प्लीहा की जो साइज होती है वो बढ़ने लगती है। यहाँ पे इस केस में यकृत की साइज जो होती है तो हिपेटोमेगैली होती है,
इन्हीं चीज़ों को सर हेपेटोमेगाली, स्प्लेनोमेगाली का
ऐसे कहा जाता है। स्प्लीनोमेगैली के और भी रीजंस होते हैं, लेकिन हिपेटोमेगैली के बारे में अगर हम लोग कहेंगे तो इन चीज़ों के वजह से liver की साइज बढ़ने लगती है और जो बाकी की चीज़ें हमने सब देखी वो यहाँ पे होने लगती है। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि हमें ये ढूंढना चाहिए या हमें ये समझना चाहिए कि सिर्फ मेरे liver में फैट ज़्यादा है या उसके साथ इन्फ्लेमेशन भी हो रहा है। अगर फैट ज़्यादा है तो वो चीज़ उतनी सीरियस नहीं है, लेकिन अगर साथ में नैश है, हेपेटाइटिस भी है, तो वो चीज़ उतनी ही सीरियस।
ओके, तो सर ने दो से तीन अलग कंडीशंस बताई। सर आपने बोला कि एक टाइम पे liver में फैट आ गया, मतलब fatty liver आ गया तो भी इतना ज़्यादा घबराने, कई लोग क्योंकि बहुत ज़्यादा बीमारी का नाम सुनते ही।
तीन कैटेगरी में इसको देखेंगे। Liver having 5% of fat is normal, more than 5% of fat in liver is called as N A F L D, non alcoholic fatty liver disease, या फिर अल्कोहल के कारण है तो alcoholic fatty liver disease. 5% up to 5% fat is normal, 5% के ऊपर वाला फैट इज एबनॉर्मल। Liver में फैट है एबनॉर्मल ज़्यादा मात्रा में और साथ में इन्फ्लेमेशन भी है तो हेपेटाइटिस। तो normal liver, fatty liver and hepatitis, NASH, ये तीन कंडीशंस इन शॉर्ट हम देख सकते हैं।
NASH. तो सर ने तीन चीज़ें बताई कि आपका नॉर्मल liver है गुड, उसमें फैट है एक टाइम पे तो भी चलेगा, बट इस फैट के कारण जो तीसरी कंडीशन है नैश, जिसको संस्कृत अभी थोड़ी देर पहले सर ने नाश भी कहा था कि भाई तब आपके शरीर में जब सूजन होगी तो आपके शरीर का और आपके liver का नाश या सत्यानाश होना शुरू हो जाएगा। सर पता कैसे चलेगा, मतलब क्या कुछ इन्वेस्टिगेशंस है, कुछ चीज़ें हैं जिससे हमें पता चलेगा कि भाई ये नैश है या fatty liver है या नॉर्मल है?
ओके, तो इसके बारे में ज़रूर चर्चा करेंगे कि liver में फैट है ये हमें पता कैसे चलेगा, नंबर वन। दूसरी चीज़, liver में फैट है और साथ में इन्फ्लेमेशन है, ये जानना ज़्यादा महत्वपूर्ण है ऐसे मुझे लगता है। तो बहुत बार क्या होता है कि आजकल लोग अलग-अलग पॉलिसीज निकालते हैं, उसके लिए उनकी सोनोग्राफी की जाती है, ब्लड टेस्ट किए जाते हैं, तो ये एक चीज़ होती है। या फिर अभी अवेयरनेस भी लोगों में बढ़ गया है तो इसके लिए लोग रूटीनली साल में एक आध बार इन्वेस्टिगेशन करते हैं और उसमें पता चल जाता है कि भैया आपके liver में फैट है, ग्रेड वन fatty liver ऐसे आता है। सो, मुझे ग्रेड वन fatty liver है लेकिन मुझे नैश है या नहीं ये मैं कैसे पता करूं, ये इंपॉर्टेंट है। तो सिर्फ सोनोग्राफी में फैट दिख गया, ये एक बात हो गई। अगली स्टेज है, अगर हमें ये हंड्रेड परसेंट जानना है कि liver में फैट है या नहीं, तो उसके लिए जो बेस्ट टेस्ट या जिसको हम लोग गोल्ड स्टैंडर्ड कह सकते हैं ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट सर्टेनिटी के साथ, तो उसके लिए हमें liver की बायोप्सी करनी पड़ेगी। हाँ, तो बायोप्सी मतलब क्या कि एक छोटी सी नीडल होती है, सुई होती है, और वो आपके liver में डाली जाती है और एक liver का छोटा सा टुकड़ा लेके वो माइक्रोस्कोप के नीचे अगर हम लोग देखते हैं तो उससे हमें ये पता चल जाता है कि उस liver में फैट है या नहीं। अब ये बहुत अच्छी टेक्निक है, लेकिन इसके कॉम्प्लिकेशन भी है, इससे जान का खतरा भी हो सकता है, ये भी चीज़ है, इसलिए रूटीनली बायोप्सी करवाई नहीं जाती है।
जैसे कि
दूसरी एक चीज़ कि आप बायोप्सी लेते वक्त अगर आपको मल्टीपल सैंपल लेने चाहिए, क्योंकि अगर liver के एक ही पार्ट से मैंने सैंपल लिया और वहां पे फैट नहीं है समझो, तो मैं धोखा खा जाऊंगा क्योंकि फैट कहीं और जगह पे है।
और जगह पे।
तो ये भी चीज़ है कि you have to take multiple sample. तो अगर सैंपल अच्छी तरह से लिया गया है तो इससे हंड्रेड परसेंट पता चल जाएगा। लेकिन मैंने जैसे कहा कि it is not a simple procedure to do, तो इसलिए हर सोनोग्राफी में fatty liver दिख गया तो हर किसी का fatty liver के लिए बायोप्सी करना अनिवार्य नहीं है।
ओके।
उसके लिए फिर क्या कर सकते हैं, तो उसके लिए और एक टेस्ट होती है जिसको कहा जाता है फाइब्रोस्कैन। तो फाइब्रोस्कैन क्या होता है, तो एक तरह की ये एक सोनोग्राफी होती है, एडवांस सोनोग्राफी। अभी सोनोग्राफी में भी हम लोग क्या करते हैं, हमें पता है कि कोई चीज अगर कड़ी है, कड़ी है तो उसके ऊपर कड़क है तो उसके ऊपर जब साउंड जाएगी तो वो जल्दी वापस आएगी, और कोई चीज अगर सॉफ्ट है तो उसके ऊपर अगर साउंड की वेव जाएगी तो वो आने में समय लगेगा।
ओके,
ये चीज क्लियर हो गई हमें। तो इससे हमें ये पता चलता है कि अगर liver स्टिफ हो गया है तो जो सोनोग्राफी की वेव्स उसमें जा रही है वो जल्दी वापस आएंगी, और उस उसको कैलकुलेट करके हम लोग ये बता सकते हैं कि liver में हार्डनेस या फिर स्टिफनेस कितना है। तो ये फाइब्रोस्कैन, ये जो सोनोग्राफी है, ये हमें इसके बारे में बताती है, लेकिन इसका जो खर्चा है वो लगभग सात हज़ार से लेकर आठ दस हज़ार तक आ सकता है।
एक बार टेस्ट।
तो ये एक महंगी चीज़ है और इसको हम लोग रेगुलरली रिपीट नहीं कर सकते। तो liver में फैट है लेकिन liver में स्टिफनेस है क्या नहीं, ये जानने के लिए हम लोग फाइब्रोस्कैन कर सकते हैं, लेकिन जैसे मैंने कहा it is a costly test. तो फाइब्रोस्कैन से हम लोग लगभग 95 परसेंट तक कॉन्फिडेंटली बता सकते हैं कि fatty liver है या नहीं, या स्टिफनेस है या नहीं, या नैश है या नहीं,
और उस ये भी बता सकते हैं कि उस fatty liver के कारण वो डी मतलब जो सूजन इन्फ्लामेशन आपने जो बोला नैश, ये भी उसी में पता चले।
ये भी पता चल जाएगा, और कितना कड़ा है वो भी पता चल जाएगा, कितना स्टिफ हो गया है बेसिकली ये चीज़ हमें पता चल जाएगी।
ओके।
लेकिन ये सभी चीज़ भारत जैसे देश में हम लोग कर सकते हैं क्या, या हर कोई आदमी कर सकता है क्या? तो इसका मत इसका जो जवाब है क्यों नहीं। तो ऐसे लिए कुछ ऐसे इन्वेस्टिगेशन के ऊपर कुछ ऐसे स्कोरिंग सिस्टम तैयार किए गए हैं या बिठाए गए हैं, जिसमें एक होता है F I B four score. तो ये स्कोर जो होता है, तो ये स्कोर हमें बताता है, इस स्कोर के इस स्कोर के लिए हमें कुछ सिंपल इन्वेस्टिगेशन करने पड़ते हैं, जिसके लिए एल एफ टी किया जाता है, मतलब जिसमें लिवर फंक्शन टेस्ट कहते हैं, जिसमें S G O T, S G P T ऐसे कुछ टेस्ट किए जाते हैं जो सब एल एफ टी में आते हैं।
जी।
और साथ में जो हम लोग प्लेटलेट काउंट हमारा करते हैं, ये लेके उसके कुछ रेशो निकाल के उसकी वैल्यू निकाली जाती है और ये वैल्यू अगर ज़्यादा है 1.3 से अगर ज़्यादा है तो उसका मतलब ये होता है कि हमारे liver में हेपेटाइटिस डेवलप हो चुका है, हम लोग 90 परसेंट एक्यूरेसी से कह सकते हैं।
ओके।
और इसके लिए आने वाला जो खर्चा है ये लगभग 400 या 500 रुपया ही है।
बस।
तो जिस, जो चीज़ हमें 6000, 8000, 10000 देके पता चलने वाली थी, उतना खर्चा न करते हुए 400-500 रुपए में हम लोग ये पता कर सकते हैं कि मेरे liver में जो फैट है उसकी वजह से वहां पे इन्फ्लेमेशन हो रहा है या नहीं। तो ये एफ आई बी स्कोर जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है और उसके लिए ये किस तरह से कैलकुलेट करना है, ये अगर आपके पास इसकी फिगर्स है, मतलब मेरा एस जी ओ टी कितना है, मेरा एस जी पी टी कितना है, मेरी उम्र कितनी है, मेरा प्लेटलेट काउंट कितना है, इतनी चीज़ें अगर मुझे पता है तो मैं खूब गूगल पे जाके ये सब इन्फॉर्मेशन भर के मेरा स्कोर कितना है वो मैं जान सकता हूँ। और उसकी वजह से मुझे ये पता चलता है 90% कॉन्फिडेंस से कि मेरे liver में प्रॉब्लम जो है वो सिर्फ फैट की है या साथ में इन्फ्लेमेशन भी है। तो ये चीज़ हमें पता होना बहुत ज़रूरी है और ये एक सिंपल चीज़ है। तो जिन लोगों के फैमिली में डायबिटीज़ है, जिन लोगों का वजन ज़्यादा है, सभी फैटी लोगों को ये चीज़ होगी ऐसे भी ज़रूरी नहीं है। जिन लोगों के liver में फैट होगा उनको ये चीज़ होगी। तो जिन लोगों का वजन ज़्यादा है, जिनकी एक्टिविटी कम है, जिनके फैमिली में fatty liver की हिस्ट्री है, जिनको डायबिटीज़ है, ऐसे लोग अगर हर छः महीने में या एक साल में सिर्फ ये रूटीन टेस्ट करते हैं और उससे अपना एफ आई बी स्कोर अगर जानते हैं तो उससे भी वो ऑलमोस्ट 90% सर्टेनिटी के साथ ये बता पाएंगे कि उनको नैश मतलब स्टीटोहेपेटाइटिस है या नहीं।
बहुत ही कमाल, सच में बहुत ही सर कमाल की बात आपने बताई, क्योंकि F I B score most of the जो जीपीज़ हैं या कई आयुर्वेदिक जो डॉक्टर्स हैं उन्हें बिल्कुल भी नहीं पता और कई बार फिर कंफ्यूज रहते हैं कि आ, ये सच में ख़राब हो रहा है नहीं हो रहा है। पेशेंट भी कंफ्यूज रहते हैं, डॉक्टर भी रहते हैं। पर आपने बहुत ही अच्छा तरीका बताया कि एल एफ टी कराओ, प्लेटलेट्स प्लेटलेट्स अपनी देखो, एज देखो और वो स्कोर मैच करके आप देख सकते हो कि आपका liver ख़राब हो रहा है या नहीं। सर ये तो हुआ मॉडर्न डायग्नोसिस का तरीका जिसमें आपने यूएसजी और इस तरह के अदर इन्वेस्टिगेशंस बताए। सर लोग अपनी बॉडी देख के या फिर आयुर्वेदा में किस तरह हम जान सकते हैं कि किसी का liver ख़राब हो रहा है या नहीं, कुछ उसके लक्षण हैं?
तो fatty liver की एक दुर्भाग्य एक ऐसा है कि fatty liver के ना बहुत बार ज़्यादा लक्षण दिखते नहीं है, और लक्षण अगर दिखते नहीं है तो लोग इसकी वजह से एक तरह से क्या है कि ये एक टाइम बम फिट कर दिया है और जो फटने वाला है, और जब जिस टाइम पे टाइम बम जब तक फटता नहीं है तब तक काउंटडाउन चालू रहता है, लेकिन हमें ये ध्यान में नहीं आता है।
अच्छा, दिखते
तो ये एक प्रॉब्लम है। कुछ चीज़ें मैं और यहाँ पे बताना चाहूँगा और मैं साथ में आयुर्वेद की तरफ भी आने वाला हूँ। तो जैसे हमने देखा कि हमारा जो, अगर हम लोग सलून में हेयर कट करने जाते हैं तो आपका नाई भी आपको बता सकता है कि आपको fatty liver है या नहीं।
जी। सच्ची?
हाँ, ये बात बिल्कुल सही है, नाई बता सकता है, शायद डॉक्टर चूक जाए लेकिन नाई बता सकता है।
नहीं बता सकता है कि आपको कैसे?
क्योंकि जब आप अपने डॉक्टर आपके बाल कटवाने के लिए जाएंगे और आप अगर अपनी जो सर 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 है वो नीचे करते हैं तो गर्दन के पीछे बाजू में अगर ब्लैक कलर का लाइंस तैयार हो रहा है या फिर वहां पे जो फोल्ड होता है वो जगह अगर थोड़ी सी खुरदरी हो रही है और ब्लैक कलर की हो, हो रही है तो इसको ब्लैकिश डिस्कलरेशन को बोलते हैं एकेंथीसिया नाइग्रन्स।
ओके। ओके।
हाँ, और ये चीज़ हमें बताती है कि इंसुलिन रेजिस्टेंस डेवलप हो रहा है। और जैसे हमने देखा था कि इंसुलिन रेजिस्टेंस अगर डेवलप हो रहा है तो उससे पहले fatty liver शुरू हो जाता है। तो अगर आपके जो स्किन फोल्ड्स है, स्पेशली आपके नेक के पीछे का एरिया अगर ब्लैक हो रहा है,
ब्लैक और ड्राई दोनों।
ब्लैक और ड्राई ऐसे हो रहा है, तो उससे आपको समझना चाहिए। जनरली जिन लोगों को, जिसके बारे में मैंने थोड़ी देर पहले बताया था कि जिन लोगों को खर्राटे लेने की जो आदि होते हैं, स्लीप एपनिया जिसको कहा, ऐसे लोगों में fatty liver हो सकता है।
हाँ।
इसी के साथ अगर मैं फीमेल्स के बारे में बात करूं, अगर फीमेल्स में पीसीओडी की तकलीफ है, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिसीज अगर है, तो उन लोगों को भी इंसुलिन रेजिस्टेंस और साथ में non alcoholic fatty liver disease होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं।
हाँ हाँ। ओके।
तो अगर किसी को पीसीओडी की तकलीफ है तो ऐसे पेशेंट में भी fatty liver होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं।
हम्म
तो वो सोनोग्राफी पे शायद दिखे या न दिखे, वो शायद फ्यूचर में दिखेगा, लेकिन ऐसे पेशेंट में हमें सजग होना आवश्यक है। जिन पेशेंट को हाइपोथायरॉयडिज्म होता है, मतलब जिनकी थायराइड ग्लैंड होती है वो अच्छी तरह से फंक्शन नहीं कर पाती है, ऐसे पेशेंट भी रिस्क पे होते हैं। तो ये सब चीज़ें देखते हुए हम लोग बता सकते हैं कि पेशेंट को fatty liver है या नहीं। ये सिंपल चीज़ें हैं। और अगर हम लोग लक्षणों के बारे में बात करेंगे तो जैसे मैंने कहा था कि बहुत ज़्यादा लक्षण दिखते नहीं है इसके।
हम्म, ओके।
क्या लक्षण दिखेंगे? तो अगर हम लोग देखेंगे तो बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि कोई आदमी अगर अचानक आलसी हो रहा है या एक अगर आलसी हो रहा है कि उसको फ्रेश नहीं लगता है,
आलसी। सर ये जो फ्रेशनेस है सुबह उठने पे फ्रेशनेस नहीं लगेगी या पूरे चौबीस घंटे वो उसको फ्रेशनेस नहीं लगेगा? ऑल टाइम मतलब थका हुआ रहेगा वो।
ये बहुत ये बात बहुत इम्पोर्टेंट है कि ऐसे जो पेशेंट होते हैं ना, वो दिन भर कुछ काम नहीं करेंगे फिर भी वो खुद को थका हुआ महसूस करते हैं। तो ऐसी जो वीकनेस होती है या फिर ऐसे जो फटीग होता है वो fatty liver के पेशेंट में दिखता है कि काम कुछ किया नहीं। इसको आयुर्वेद में अंगसाद कहा गया है।
सर।
और जिस प्लीहोदर के बारे में हमने थोड़ी देर पहले बताया था तो उसके बारे में बताते हैं कि विशेषेण सीदती च आतुरोत्र, मतलब जो प्लीहोदर का जो पेशेंट होता है उसको बहुत ज्यादा थकावट लगती है।
ओके।
तो ये चीज़ मॉडर्न साइंस भी बताती है। साथ में थोड़ी सी पेशेंट की भूख कम हो जाएगी, थकावट लगेगी, उस पेशेंट को कुछ करने का मन नहीं चाहेगा।
हम्म।
किस किस पेशेंट को थोड़ा सा मुझे बुखार आया है, बदन टूट रहा है, बुखार आने के बाद जिस तरह से बदन टूटता है वैसे लक्षण किस, किसी किसी पेशेंट में दिखना शुरू हो जाते हैं।
हाँ हाँ।
तो ऐसे अगर लक्षण अगर आपको दिख रहे हैं कि आपको फ्रेश नहीं लग रहा है, दिन भर आप स्लीपी फील करते हो, तो ये चीज़ हो सकती है। किसी किसी पेशेंट को, क्योंकि लीवर हमारे राइट साइड में होता है, तो राइट साइड में अपर साइड में जिसको राइट हाइपोकॉन्ड्रियम कहा जाता है, तो वहां पे उनको भारीपन लग सकता है, कभी-कभी वहां पे हल्का हल्का पेन लग सकता है। ऐसी चीज़ें इसमें दिखेंगी। जैसे मैंने बताया था कि स्लीप एपनिया जैसी चीज़ें ये भी दिखती है। और उसी के साथ हमने देखा था कि विदाही और अभिसंधि हेतु होती है। विदाही हेतु से पित्त बढ़ेगा, अभिसंधि हेतु से कफ बढ़ेगा। तो कफ और पित्त के अलग अलग लक्षण इस पेशेंट में दिख सकते हैं। तो कफ और पित्त के ऐसे क्या क्या लक्षण इस पेशेंट में दिख सकते हैं? तो उसकी स्किन जो होगी वो तो स्किन का ग्लो कम हो जाएगा, वो ज़्यादा दुर्बलता महसूस करेगा, या फिर उसके डाइजेशन पे अफेक्ट होने लगेगा, उसके मुंह का टेस्ट बदल जाएगा, उसका मुंह थोड़ा सा उसको ज़्यादा चिपचिपा है या चिकना है ऐसे लगने लगेगा। ऐसे ये छोटे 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 लक्षण होते हैं। तो इनसे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि इस पेशेंट को fatty liver है। और एक बार अगर आपको इस तरह से डाउट आता है, पेशेंट का वजन भी साथ में बढ़ रहा है, तो उसके बाद हमें इन्वेस्टिगेशन के ओर जाना चाहिए और जो हमारा डाउट है उसको कंफर्म करवाना चाहिए।
ओके सर, कई लोग आपने बहुत अच्छे अच्छे सिम्टम्स बताए, जैसे कि ये वाला तो बहुत कमाल का था कि गर्दन के पीछे काले रंग की लाइंस आएगी और वो भी ड्राई होगी, ये बहुत ही कमाल की चीज़ थी। सर कई लोग ऐसे भी कंप्लेन करते हैं कि ठीक है राइट साइड में दर्द भारीपन तो होता ही है, वो बोलते हैं जैसे ही खाना खा लिया, खाने के बाद पेट एकदम भारी हो जाता है या एकदम फूल जाता है, और मतलब वो खाली पेट उनको अच्छा लगता है पर जैसे ही खाया उनकी तकलीफ तुरंत बढ़ जाती, कि ये भी fatty liver के लक्षण है?
ये fatty liver का लक्षण हो सकता है, लेकिन कुछ लक्षण ऐसे होते हैं कि सिर्फ एक ही व्याधि में दिखे ऐसे नहीं है।
ओके।
तो अम्लपित्त का अगर पेशेंट है तो उसमें भी ये लक्षण दिख सकता है, कुछ अल्सर का पेशेंट है तो उसमें भी ये लक्षण दिख सकता है, नॉन अल्सर डिस्पेप्सिया नाम की बीमारी होती है उसमें भी ये लक्षण दिख सकता है। तो लक्षण और उसके हमें दिखने वाले रीजंस और जो इन्वेस्टिगेशन, इन सब तीनों को मिला के जो तस्वीर हमारे सामने उभर के आती है उससे हम लोग निदान की तरफ बढ़ सकते हैं। सो सिर्फ एक कोई सिम्टम हो गया, क्योंकि एक सिम्टम, क्योंकि सिम्टम लिमिटेड है, ज्यादा मात्रा में पेशाब होना ये चीज हमें यूरिन में इन्फेक्शन है फिर भी हो सकती है, अगर हमने ज़्यादा पानी पिया है तो भी हो सकती है, डायबिटीज़ है तो भी हो सकती है। तो लक्षण एक ही है, लेकिन वो लक्षण जब हम लोग दो चार लक्षण एक साथ जोड़ते हैं, साथ में हम लोग हमारी जो हिस्ट्री है उसको साथ में जोड़ते हैं और हमारे जो फाइंडिंग्स होते हैं या फिर हमारे जो इन्वेस्टिगेशंस होते हैं, इन तीनों को जब हम लोग साथ में जोड़ते हैं तो एक्चुअल व्याधि का पिक्चर हमारे सामने क्रिएट हो
सर पर फिर भी लोगों को इन चीज़ों में इंटरेस्ट रहता है कि वो कोई चीज़ है क्या अपने शरीर में देख के पता कर सके कि उनका लीवर ठीक से काम कर रहा है कि नहीं। जैसे यूरिन है या फिर उनको जो मोशन होता है, नाखून है, आँख है, स्किन है, ये सारी चीज़ें देख के भी थोड़ा सा अंदाज़ा लगाया जा सकता है क्या तकलीफ़ है या नहीं,
अंदाज़ा लगाया जा सकता है। स्पेशली बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि जिनको ना भूख लगनी बहुत ही कम हो जाती है।
अचानक से।
हाँ, अचानक से भूख लगनी काफ़ी कम हो जाती है, मतलब पेशेंट का खाने में मन नहीं लगता है। जो पेशेंट समझो कोई आदमी तीन रोटी खाता था, वो उसको अगर भूख कम लग रही है तो वो दो रोटी खा लेगा, लेकिन वो भी खाने में उसको मज़ा नहीं आ रहा है, खाने का मज़ा कम हो रहा है, ऐसे अगर होता है तो ऐसे ऐसे टाइम पे इसके बारे में सोचना चाहिए।
राइट राइट ओके।
धीरे धीरे आपका पेट अगर फूल रहा है, पेट फूल रहा है, खाया पहले तो सिर्फ खाते थे, खाना खाने के बाद पेट फूलता था, अभी कुछ ज़्यादा खाता नहीं है वो फिर भी पेट फूल रहा है, तो इसके बारे में सोचना चाहिए।
हाँ हाँ।
तीसरी चीज़ जो होती है, हमारी नाभि जो होती है, हमारी अम्बिलिकस जो होती है, वो अंदर की तरफ होती है, वहाँ पे एक गड्ढा होता है, वो गड्ढा अगर कम होके वो नाभि अगर बाहर की तरफ आ रही है तो भी आपको इसके बारे में सोचना चाहिए। ऑफ कोर्स ये लक्षण जो होते हैं वो एडवांस स्टेज में दिखने लगते हैं। पेशेंट को अगर यकाएक ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन हो रहा है, पेशेंट को मल बंधा हुआ आ रहा है या फिर मोशन क्लियर नहीं हो रहा है, तब भी इसके बारे में सोच सकते हैं।
ओके,
बट लेकिन अगेन मैं वही बताना चाहूँगा कि सिर्फ ये किसी को कॉन्स्टिपेशन डेवलप हो गया मतलब उसको fatty liver हो गया, इस तरह से हमें नहीं समझना चाहिए। लेकिन अगर ये सभी सिम्टम्स, थकावट लगना, भूख अच्छी तरह से नहीं लगती है, पेट फूल रहा है, नाभि ऊपर की तरफ आ रही है, या फिर पेट के ऊपर जो ब्लड वेसल्स होती है, जो वेन्स होती है, वो अगर प्रोमिनेंट होने लगी है, तो ऐसे समय में हम लोग इसके बारे में सोच सकते हैं कि हमें शायद इसकी तकलीफ है। शायद किसी किसी पेशेंट में जो हमारे नाखून होते हैं वो भी ज़्यादा सफ़ेद होने लगते हैं, तो ऐसे हाँ
ओके। नाखून सफ़ेद होना लीवर खराब के लक्षण है?
हाँ ये हो सकता है, क्योंकि हमारा जो रक्त धातु है, रक्त धातु का जो स्वास्थ्य हम लोग देखते हैं तो वो नाखून पे भी हम लोग देखते हैं। अगर नाखून जो हमारे हैं वो रेडिश कलर के दिख रहे हैं, इसका मतलब रक्त धातु अच्छा है। अगर वहां पे वाइटनेस ज़्यादा आ गया,
या येलोनेस?
येलोनेस तो आगे जाके आएगा, वाइटनेस आ गया, येलोनेस भी दिख सकता है, या फिर बारह बार बार अगर किसी को जॉन्डिस डेवलप हो रहा है, मतलब हर एक एक दो दो साल में अगर आपको पीलिया हो रहा है, जॉन्डिस हो रहा है, तो भी आपको इसके बारे में सचेत होना चाहिए कि लीवर से रिलेटेड कोई क्रोनिक बीमारी जो लॉन्ग टर्म तक चलने वाली ऐसी बीमारी मुझे हो रही है या उसकी तरफ मैं बढ़ तो नहीं रहा हूँ, ये देखने के लिए ये सब चीज सिम्टम्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट होते हैं।
ओके, सर आपने फीमेल के लिए तो बताया कि उनको पीसीओडी हो सकता है, मेल्स में कोई अलग से ऐसे लक्षण दिख सकते हैं क्या?
मेल्स में लक्षण दिखते हैं लेकिन वो बहुत एडवांस स्टेजेस में दिखते हैं जब पेशेंट सिरोसिस की तरफ बढ़ता है। तो मेल्स में जब पेशेंट सिरोसिस की तरफ बढ़ने लगता है तो मेल्स में एक चीज़ होती है कि उनके वृषण जो होते हैं, टेस्टिस जो होते हैं, वो छोटे होने लगते हैं, इसको टेस्टिकुलर एट्रोफी कहते हैं।
टेस्टिकुलर एट्रोफी, वो छोटे हो जाना।
हाँ, तो वो छोटे होने लगते हैं। साथ में उनकी छाती जो होती है वहाँ पे छाती बड़ी होने लगती है, जिसको शास्त्रीय भाषा में गायनोकोमैस्टिया कहते हैं, या फिर जिस तरह से फीमेल्स में स्तन होते हैं उस तरह से छाती बड़ी हो जाना और स्तन डेवलप हो जाना, ये चीज़ मेल्स में दिख सकती है।
ओके।
पेट पे स्पाइडर नेवी करके एक स्ट्रक्चर दिखता है, मतलब जिस तरह से स्पाइडर को क्या बोलते हैं हम लोग, मकड़ी, मकड़ी जो होती है, मकड़ी के पैर जिस तरह से होती है उस तरह के पेट के ऊपर कुछ रैशेज डेवलप होने लगते हैं जिनको स्पाइडर नेवी कहा जाता है।
मकड़ी। हाँ हाँ।
तो ये भी इन पेशेंट्स में दिख सकते हैं। तो एक क्लिनिशियन अगर अच्छी तरह से पेशेंट का थरो इन्वेस्टिगेशन करता है, अच्छी तरह से देखता है, तो ये पॉसिबल है कि वो जल्दी इन चीज़ों के पहचान में पहचान सके। या फिर कभी-कभी लॉस ऑफ बॉडी हेयर, ये भी चीज़ कभी-कभी देखने के लिए मिलता है। कभी-कभी पैरोटिड स्वेलिंग, मतलब यहाँ पे जो ग्लैंड्स होती है उसकी स्वेलिंग हो जाती है। लेकिन जैसे मैंने कहा कि ये चीज़ें जब डिजीज एडवांस होने लगेगा, जब पेशेंट सिरोसिस की तरफ जाने लगेगा, तो ये चीज़ें दिखेंगी। शुरुआती दौर में ये लक्षण बाय एंड लार्ज नहीं दिखते हैं।
सर ये fatty liver में ग्रेड्स होते हैं, ग्रेड वन, ग्रेड टू और उसके आगे का भी जो होता है, उनके सर क्या मतलब होते हैं? एक नॉर्मल आदमी इसका मतलब क्या समझे कि ग्रेड वन क्या है, ग्रेड टू क्या है?
हाँ, तो जितनी मात्रा में ग्रेड वन ग्रेड टू के अलग अलग क्राइटेरिया है, जितनी मात्रा में liver में फैट एक्यूमुलेट होने लगेगा उसके हिसाब से उसका ग्रेडेशन किया जाता है। तो हमने थोड़ी देर पहले देखा था कि फाइब्रोस्कैन नाम का एक स्कैन होता है जिसमें liver का हार्डनेस अगर छः से नीचे है तो उसको नॉर्मल liver माना जाता है। ये हार्डनेस जैसे जैसे बढ़ता जाएगा वैसे वैसे उसका ग्रेडेशन बढ़ता जाएगा, ग्रेड वन टू थ्री की तरफ ये जाना लगेगा और ग्रेड आठ से ऊपर ये स्कोर जाने लगा, मतलब आपको ये समझ लेना चाहिए कि liver ये सिरोसिस की तरफ बढ़ रहा है। और बाय एंड लार्ज ऐसी जो कंडीशंस होती है ये conditions irreversible by and large होती है। बहुत कम पेशेंट्स में ऐसे होता है कि यहाँ से फिर पेशेंट वापस आ सकता है सिरोसिस से।
कहाँ से सर ग्रेड? सिरोसिस।
तो सिरोसिस में जब ग्रेड फोर को हम लोग ग्रेड थ्री ग्रेड फोर का जो पेशेंट होता है उसे हम लोग सिरोटिक पेशेंट कहते हैं। और जब ये कड़ा हो जाता है ग्रेड वन ग्रेड टू, अगर पेशेंट अच्छी तरह से डाइट मैनेज करता है, रेगुलर एक्सरसाइज करता है, कुछ आयुर्वेदिक मेडिसिन लेता है, तो इन सबसे ये पॉसिबल है कि हम लोग फैट liver में जो है उसको कम करके वहां से वापस आ सकते हैं। लेकिन जब पेशेंट ग्रेड थ्री और ग्रेड फोर तक चला जाता है तो ये बहुत कठिन है। मतलब सौ अगर अगर पेशेंट है तो इसमें दो या तीन ही पेशेंट में ये पॉसिबल है कि वहाँ से ये पेशेंट रिवर्ट कर जाए,
वरना उनको केवल मैनेज कर सकते।
नहीं नहीं तो वरना उनको मैनेज कर सकते हैं, उनको मैनेज करना भी काफ़ी प्रॉब्लमेटिक होता है। नहीं तो ऐसे पेशेंट को फिर लिवर ट्रांसप्लांट के लिए जाना पड़ता है। लेकिन लिवर ट्रांसप्लांट जो है ये बहुत महंगी ट्रीटमेंट है, जिसके लिए कम से कम तीस लाख इतना खर्चा आता है। तो बहुत कम ही लोग ऐसे होते हैं जो इसको अफोर्ड कर पाते।
सर अगर liver किसी का सपोज़ कि fatty liver भी था, उसको लक्षण भी था और वो टोटल चीज़ों को निगलेक्ट करते जाए, कैसे इवन मैं मेरे पहचान में बहुत सारे लोग को जानता हूँ जो बोलते हैं हम कभी रिपोर्ट्स कराते ही नहीं, रिपोर्ट में केवल बीमारी बताते हैं, हम इसलिए कुछ कभी कराते ही नहीं। तो सपोज़ कोई एक ऐसा आदमी है जो हर चीज़ को निगलेक्ट करते जाए तो इसकी क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस उसे देखने मिल सकते हैं?
हाँ, तो जैसे मैंने कहा कि fatty liver को निगलेक्ट करेंगे तो उसके कारण धीरे धीरे स्टीटोहेपेटाइटिस होने लगेगा, मतलब liver के सेल का इन्फ्लेमेशन होने लगेगा, liver की सेल्स मरने लगेंगी।
ले लेंगे।
तो जब ऐसे होगा कि liver की सेल मर रही है तो उसके बाद आके जाके liver हमारा कड़ा होने लगेगा और liver में बहुत बड़ी मात्रा में ब्लड फ्लो होते रहता है। हाँ, और liver से बहुत ज़्यादा मात्रा में ब्लड फ्लो होने के कारण शायद उसको रक्त व स्रोतस का मूल कहा गया होगा। तो क्या होता है कि ये जो ब्लड फ्लो होता है, इस ब्लड फ्लो को ऑब्स्ट्रक्शन हो जा होने लगता है कि जो पहले स्मूथली वहां से ब्लड जा रहा था अभी उसको ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा है, और उसकी वजह से liver में जो ब्लड का फ्लो होता है उसको रेजिस्टेंस आने के कारण पोर्टल हाइपरटेंशन नाम की तकलीफ शुरू हो जाती है। पोर्टल हाइपरटेंशन मतलब क्या कि liver में जाने वाली जो पोर्टल वेन होती है उसके अंदर ब्लड का प्रेशर बढ़ जाता है, और ये पोर्टल हाइपरटेंशन अगर हो जाएगा तो उसकी वजह से पेट में धीरे धीरे पानी भरना शुरू हो जाता है।
ओके। ओके।
साथ में ही ये जो पोर्टल हाइपरटेंशन में अगर ब्लड ज़्यादा मात्रा में संचित होने लगता है तो हमारे इसोफेगस मतलब जो हमारा फूड पाइप होता है उसमें जो नसें होती है वो भी फूलने लगती है, और कभी-कभी ऐसे पेशेंट को जब उल्टी होती है तो उल्टी से बहुत ज़्यादा मात्रा में खून बाहर आता है, और most of the times liver में जो ये इसो इसको इसोफेजल वराइसिस कहते हैं, और ये इसोफेजल वराइसिस का जो ब्लीडिंग होता है ये most of the times control में नहीं आता है, और वराइसिस अगर बार बार हो रहे हैं तो उसकी वजह से पेशेंट की जान भी जा सकती है।
ओके।
यही सिचुएशन अगर हमारे एनस की जगह पे अगर शुरू होती है, जिसको हम लोग रेक्टम बोलते हैं, ये रेक्टम के स्थान पे जो अगर होती है तो इसको रेक्टल वराइसिस बोलते हैं।
ओके।
liver जो अलग अलग काम करता है उसमें से एक liver का काम ये भी है कि हमारा खून जमने के लिए जो फैक्टर्स इसेंशियल होते हैं या ज़रूरी होते हैं, जिन्हें क्लॉटिंग फैक्टर्स कहा जाता है, तो ऐसे बहुत से क्लॉटिंग फैक्टर्स liver बनाता है।
ओके।
तो अगर liver का फंक्शनिंग बहुत कम हो चुका है तो ये क्लॉटिंग फैक्टर नहीं बनेंगे और उसकी वजह से भी हमारा खून जम नहीं पाएगा और पेशेंट को ज़्यादा टाइम तक ब्लीडिंग होने की संभावना होती है। तो खून की उल्टी हो गई और साथ में प्रॉब्लम क्या हो गई कि अभी मेरा खून जम नहीं रहा है, तो पेशेंट को कंटिन्यूस ब्लीडिंग हो सकता है और पेशेंट की जान जा सकती है। और एक महत्वपूर्ण चीज़ liver करता है कि हमारे, हम जो कुछ खाते हैं उस फूड का जब डाइजेशन हो जाता है तो वो पच जाता है, लेकिन उसमें जो बैक्टीरियाज होते हैं वो वैसे ही रहते हैं। तो जब हमारे liver के थ्रू जो इंटेस्टाइन से ब्लड आएगा वो पोर्टल वेन के थ्रू liver में जाएगा और liver उस फूड का डिटॉक्सिफिकेशन करना, मतलब उसमें जो बैक्टीरियाज है उसको निकालना, 99.9% जो बैक्टीरियाज होते हैं liver फिल्टर कर देता है और बाद में जो liver से फिर ब्लड जो हार्ट की तरफ जाता है तो उसमें लगभग बिल्कुल बैक्टीरिया नहीं होते। तो जब liver का काम करना कम हो जाएगा तो उसकी वजह से क्या होगा कि ये जो बैक्टीरियाज होंगे या फिर जो कुछ टॉक्सिक एलिमेंट्स होंगे जो हमारे खाने से आने वाले हैं वो हमारी पूरी बॉडी में जाने लगेगी और उसका परिणाम हमारे, जैसे मैंने पिछले वीडियो में भी नहीं, सेप्टिसीमिया नहीं, लेकिन उसका एक परिणाम हमारे ब्रेन के ऊपर हो सकता है क्योंकि ब्रेन ब्रेन को बहुत ज़्यादा मात्रा में ग्लूकोज लगता है।
सेप्टिसीमिया इन्हीं सब बीमारियों। राइट।
तो जब प्रोटीन का डाइजेशन होता है तब ज़्यादा मात्रा में अमोनिया तैयार होता और ये होता है और यह अमोनिया जो होता है इस अमोनिया को न्यूट्रलाइज करने का काम liver करता है। तो अगर liver अच्छी तरह से काम नहीं कर रहा है तो ये जो फिर अमोनिया है वो हमारे ब्रेन के सेल की तरफ जाएगा और उसकी वजह से पेशेंट का जो होगा, पेशेंट को मूर्छा आ सकती है, मतलब पेशेंट बेहोश हो सक, हो सकता है, पेशेंट का बिहेवियर चेंज होता है, हो जाता है। कुछ पेशेंट पहले तो नॉर्मल थे, वो एकाएक बहुत एग्रेसिव हो जाते हैं, ज़्यादा बड़बड़ाने लगते हैं, ज़्यादा चिड़चिड़ करने लगते हैं, छोटी छोटी चीज़ें भूलने लगते हैं। कभी कभी ये पेशेंट को दौरे आने लगते हैं, मतलब वो बेहोश हो जाते हैं। तो ऐसी चीज़ें होती है और ये पेशेंट अगर ये कंडीशन ज़्यादा बढ़ जाए जाएगी तो ये पेशेंट हिपेटिक कोमा में चले जाते हैं। तो ऐसे अलग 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 इसके दुष्परिणाम दिखते हैं और अलग अलग सिस्टम में दिखते हैं। इसलिए liver की बीमारी मतलब सिर्फ liver को खतरा ऐसे नहीं है, बॉडी के बहुत से अवयवों पे इसका परिणाम होता है और जान का भी खतरा हो सकता है। अगर इसोफेजल वराइसिस या हिपेटिक कोमा जैसी कंडीशन डेवलप हो जाती है तो उसमें जान भी जा सकती है।
तो fatty liver को मतलब अगर आया भी तो आप इग्नोर करके नहीं चलेगा कि ठीक कि चलो हो जाएगा, कुछ नहीं होता ऐसे करके।
बिल्कुल नहीं करना चाहिए।
सर ये जो कई बार रिपोर्ट्स में सी रिएक्टिव प्रोटीन या हाई आता है या यूरिक एसिड हाई आता है, ये भी लीवर की खराबी के लक्षण है?
इन सभी चीज़ों का डायरेक्टली लीवर से संबंध होगा ऐसे नहीं है, लेकिन सीआरपी अगर ज़्यादा है तो वो आपको ये बताता है कि आपके शरीर में जो इन्फ्लेमेशन है वो ज़्यादा मात्रा में हो रहा है। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती है जिन्हें इन्फ्लेमेटरी मार्कर्स कहा जाता है, तो उसमें अलग अलग साइटोकाइंस आते हैं। उसी तरह से अगर हम लोग जो नॉर्मल टेस्ट करते हैं उसमें ब्लड टेस्ट करते हैं, उसमें ईएसआर नाम की एक रूटीन टेस्ट की जाती है। अगर आपका ईएसआर भी ज़्यादा है, जो अगर 40, 50, 60 इतना अगर ज़्यादा आपका ईएसआर है, तो उससे भी हमें यह पता चलता है कि बॉडी में कहीं ना कहीं इन्फ्लेमेशन ज़्यादा है। तो ईएसआर ज़्यादा होना, सीआरपी ज़्यादा होना, ये चीज़ें हमें ये बताती है कि आपके शरीर में इन्फ्लेमेशन ज़्यादा है, which can be related to liver but not necessarily it is always related to liver, किसी और बीमारी की वजह से भी यह दिख सकता है।
ठीक है सर, हमने कारण जान लिए, बीमारी कैसे होती है वो जान ली, बीमारी पे आपको आपने ध्यान नहीं दिया तो उससे क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं ये भी जान लिया। अब सवाल उठता है इसको जड़ से ठीक कैसे करें?
यस, इसको अगर जड़ से ठीक करना है तो ये बीमारी ऐसी है कि सिर्फ डॉक्टर इसको ठीक नहीं कर सकता। जब तक हम खुद हमारी बीमारी की रिस्पॉन्सिबिलिटी न लें, जब तक हम इस बीमारी को हमारी जिम्मेदारी न समझे, तब तक हम इससे ठीक नहीं हो सकते। जैसे मैंने कहा था, लीवर में अगर फैट एक्यूमुलेट हो जाता है तो अगर मैं मेरा जो कुछ वेट है उसको अगर 10% कम करता हूं तो लीवर में जो फैट एक्यूमुलेट हुआ है वो फैट वहां से निकल जाता है। That is that means it is reversible. तो आप इससे पहली चीज हमें यह पता होनी चाहिए कि मेरा आइडियल वेट कितना होना चाहिए।
ओके,
तो नॉर्मल चीज है कि हमारी सेंटीमीटर में जितनी हाइट होती है, सपोज अगर किसी की हाइट 170 सेंटीमीटर है, मतलब लगभग 5 फीट 8 इंच हाइट हो गई, तो वो लगभग 170 सेंटीमीटर होती है। तो हमारी जितनी हाइट होती है उसमें से आप 100 घटा दीजिए तो 170 सेंटीमीटर हाइट हो गई, उसमें से 100 चले गए तो नीचे बचे 70।
सेवेंटी,
तो अगर मेरा वजन कितना होना चाहिए तो 70 होना चाहिए।
अगर हाइट 170 सेंटीमीटर,
अगर 170 है तो मेरा वजन ज़्यादा से ज़्यादा 70 होना चाहिए। लेकिन अगर मेरे फैमिली में हिस्ट्री है डायबिटीज़ की, लिवर डिसीज की या फिर fatty liver की, मेरी फैमिली में हिस्ट्री है, मेरे फैमिली में किसी का ब्लड प्रेशर ज़्यादा है, तो मेरा वजन और 5 किलो कम होना चाहिए।
ओके,
तो मेरा वजन जो 170 माइनस 100 होना चाहिए था, उसकी जगह पे अभी 170 माइनस 105 होना चाहिए।
हाइट ओके,
तो अब मेरा वजन 65 से ऊपर नहीं होना चाहिए। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे हमें यह भी पता चलता है कि अगर किसी का वजन हम लोग समझते हैं कि 72 है, ऐसे आदमी अपना 10 परसेंट वेट लूज करता है और 65 तक चला आता है तो उसका fatty liver रिवर्स हो जाएगा।
अरे वाह।
तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है और जब बीमारी छोटी होती है, पकड़ में आने जैसी होती है, तब इसके ऊपर काम करना चाहिए। यहाँ ये भी ध्यान में रखना जरूरी है कि एक बार वजन 65 आ गया, फैट निकल गया, मतलब अभी कुछ भी खाओ मजा करो, ऐसे नहीं होगा। उसको आपको मेंटेन भी रखना पड़ेगा। नहीं तो क्या होता है कि लोग वजन कम करते हैं और जो कुछ चीज़ें हम लोग हेल्दी एडॉप्ट कर रहे थे वो छोड़ दी और उसके बाद वापस वजन बढ़ने लगा, वापस 70, 72, 74 हो गया, वापस liver में फैट आ गया, क्योंकि ये चीज़ होती रहती है। इसलिए जब तक हम लोग इस चीज़ को सीरियसली नहीं लेंगे और इसके ऊपर खुद काम नहीं करेंगे तब तक ये चीज़ें नहीं होंगी। और एक चीज़ महत्वपूर्ण है जो करनी चाहिए, जो फास्ट फूड हो गया या रेडी टू ईट फूड हो गया, उसको आपको पूरी तरह से बंद करना चाहिए। और जो कुछ घर का सादा खाना है वो आपको खाना चाहिए। कुछ लोग ऐसे बोलते हैं कि फैट बहुत कम कर दो या फैट मत खाओ, लेकिन ऐसे देखा गया है कि फैट पूरी तरह से बंद करने से बेटर है कि जिसको मुफा कहते हैं, मोनो अनसेचुरेटेड फैटी एसिड्स, जिसको मुफा कहते हैं, ऐसे जो फैट्स है उन्हें खाना चाहिए। तो ये मुफा किससे मिलता है? तो ये मुफा हमें मिलता है तिल के तेल में, ऑलिव ऑयल में भी मिलता है, लेकिन ऑलिव ऑयल ये हमारे देश का नहीं है, ये बाहर से आता है जनरली।
तिल के तेल,
और दूसरी चीज ऐसे है कि आयुर्वेद ऐसे कहता है कि जिस चीज, जो चीज आपके जीन्स के लिए सुटेबल है, मतलब हमारे जो पूर्वज थे वो तेल खाते थे किसका, तो तिल का खाते थे।
हम्म।
अगर बेसिकली हम लोग देखेंगे तो तेल ये शब्द ही तिल से बना है।
ओके।
तिलोद्भवम तेलम, जो तिल से निकलता है उसे तेल कहते हैं। तो इसके लिए आयुर्वेद में ऐसा कहा गया है कि तिल का तेल ये एक ऐसी औषधि है जो अगर कोई पेशेंट मोटा है तो उसको बारीक करती है, अगर कोई पेशेंट बारीक है तो उसको स्वस्थ बनाती है। तो मोटे पेशेंट को पतला करने के लिए और पतले पेशेंट को स्वस्थ हट्टा कट्टा बनाने वाला ये तिल तेल है। तो इस तिल तेल में मुफा का परसेंटेज काफ़ी अच्छा होता है, तो तिल तेल का प्रयोग हमें करना चाहिए। उसी तरह से काजू हो गया, बादाम हो गया, इससे ऐसी जो ड्राई फ्रूट्स में आने वाली चीज़ें होती है इनमें भी म्यूफा का परसेंटेज अच्छा होता है, तो उनका भी हम लोग उपयोग प्रयोग कर सकते हैं। साथ में और कोई जो चीज़ें हमें करनी चाहिए, आयुर्वेद ऐसे बताता है कि ज़्यादा मात्रा में अगर हम लोग स्निग्ध पदार्थ खाते हैं और उसकी वजह से जो दुष्परिणाम हमारे शरीर पे होते हैं वो कम करने वाली एक अच्छी दवा है छाछ या तक्र।
तक्र।
वो किस तरह से बनाना चाहिए उसके बारे में पहले हम लोग चर्चा कर रहे कर चुके हैं, तो उस अगर वो पार्ट हम लोग देख लेंगे तो किस तरह से छाछ बनानी है वो हम लोग वहाँ पे सीख जाएंगे। साथ में ही ये तक्र अगर मेडिकेटेड है, इसमें सोंठ, मरी, पिंपली ऐसे द्रव्य हमने डाले, या फिर पित्त प्रकृति का कोई व्यक्ति है उसमें जीरे की पाउडर उसमें डाली, और ऐसे जो मेडिकेटेड तक्र है उसका अगर हम लोग सेवन करते हैं तो उससे बहुत अच्छी तरह से हमारे बॉडी में जो एक्स्ट्रा फैट है वो कम करने में हमें मदद मिलती है। तो ये भी चीज़ हो गई तक्र से रिलेटेड, और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, सिर्फ योग्य मात्रा में उसे लेना और अच्छी तरह से जो तक्र बनाया गया है उसको कंज्यूम करना, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्सरसाइज के बारे में भी मैंने बताया था कि एक्सरसाइज आपको हफ्ते में कम से कम पाँच दिन थर्टी मिनट्स डेली एक्सरसाइज करनी चाहिए, और पेशेंट को साथ में स्वेटिंग होना भी ज़रूरी है। सो, इतना एक्सरसाइज अगर आप करते हो, आप दिन भर में खुद को ज़्यादा से ज़्यादा एक्टिव रखते हो, तो आपका जो fatty liver है, आप खाने पीने की जो टाइमिंग है वो सही रखते हो। हम क्या खाते हैं ये जैसे इंपॉर्टेंट है, उसी तरह से हम लोग किस समय पर उसको खाते हैं वो भी इंपॉर्टेंट है। अगर आप अच्छा भोजन, मतलब घर का भोजन, ताज़ा सात्विक भोजन है, लेकिन वो अगर आप रात को दस साढ़े दस बजे खा रहे हो तो वो आपके लिए ठीक नहीं है। तो खाने का जो समय है वो भी जल्दी से जल्दी होना चाहिए। आइडियली सात साढ़े सात के बाद को आ, बाद आपको डिनर नहीं करना है, तो डिनर आपको करना है तो वो जल्द से जल्द आपको करना चाहिए। जब सनसेट के बाद, मतलब सूर्यास्त के बाद जल्द से जल्द आपको भोजन करना चाहिए। तो टाइम पे खाना, रेगुलर एक्सरसाइज करना, छाछ का प्रयोग करना, तिल तेल का प्रयोग करना, वजन कंट्रोल करना, माइंड को शांत रखना, क्योंकि हमने देखा था कि ज़्यादा मात्रा में क्रोध करना, ज़्यादा मात्रा में स्ट्रेस लेना, इनसे भी बॉडी में इन्फ्लेमेशन बढ़ जाता है। और इन्फ्लेमेशन अगर बढ़ेगा तो हम लोग में स्टीटोहेपेटाइटिस जिसको बोलते हैं उसकी तरफ हमें हम बढ़ने लगेंगे। तो स्ट्रेस को मैनेज करना ये चीज़ भी आवश्यक है। बहुत बार लोग कहते हैं कि मेरा स्वभाव ही ऐसा है कि मैं जनरली चिढ़ जाता हूँ, या फिर मेरा नेचर ही ऐसा है कि मुझे गुस्सा आ जाता है, या और अगर मेरे से गुस्सा निकाल दो तो मैं यही नहीं, मतलब मैं मैं नहीं रहूँगा, ऐसे लोग कुछ कुछ लोगों की धारणा होती है। या फिर कुछ लोग कहते हैं कि आ, मेरे आजू बाजू के जो लोग हैं या मेरे जो परिवारजन है या फिर मेरे जो एम्प्लॉयज़ है, उनके अगर अगर मैं गुस्सा नहीं करूँगा तो वो मेरी बात नहीं मानेंगे। तो हमें ये चीज़ यहाँ पे समझनी चाहिए कि बहुत आप बहुत सालों से गुस्सा कर रहे हैं, लेकिन आपके जो आजू बाजू वाले लोग हैं वो वही गलतियाँ बार बार दोहरा रहे हैं, मतलब आपके गुस्से का उपयोग नहीं हो रहा है। तो आपके गुस्से से एक यही चीज़ होती है कि आपका सेटिस्फेक्शन हो, हो जाता है, आपकी भड़ास निकाल निकल जाती है। तो हमें हमारी भड़ास निकालना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, या हमें साम, सामने वाला जो आदमी है उसमें चेंजेस लाने के लिए तो गुस्से करके प्रयोग नहीं हो, उसका फ़ायदा नहीं होने वाला है। तो खाली फुकट गुस्सा करके उसका कुछ मतलब नहीं है। सो इट इज़ बेटर कि हम लोग शांति से रहे। हम लोग अगर हमारी ओवरऑल लाइफ है अच्छी तरह से प्लान करें तो उससे स्ट्रेस और एंजाइटी और गुस्सा आना ये चीज़ें काफ़ी हद तक कम हो सकती है, ऐसा मेरा मानना है। तो इसलिए ये छोटे छोटे चेंजेस भी अगर हम लोग करते हैं तो हम लोग fatty liver से दूर जाएंगे और स्वास्थ्य की तरफ बढ़ने लगेंगे।
सर ने fatty liver ठीक करने के लिए बहुत ही कुछ खास पॉइंट बताए, उनमें से एक चीज़ बताई कि आपको टेन परसेंट वेट लॉस करना चाहिए आपका, अगर आपको रिवर्स करना है उसे। और एक चीज़ आती है आयुर्वेद में कहा गया है एंगर मैनेजमेंट के बारे में सर ने बोला, क्योंकि सर ने जैसे बताया था कि आजकल fatty liver ज़्यादातर कफ और पित्त के कारण देखने मिल रहा है, और क्रोधात पित्तम शोकाद वायु ऐसे करके श्लोक भी आया है कि क्रोध से आपका पित्त बढ़ता है, पित्त बढ़ेगा इन्फ्लामेशन होगा और liver खराब होगा। सर आयुर्वेदा में कोई भी बीमारी ठीक करने के लिए दो तरीके बताए जाते हैं, एक शोधन और एक शमन, कि एक बार बॉडी से जो भी दोष है उनको पूरा निकाल दो और एक या तो फिर उसको दबाने की कोशिश करो। तो इसमें जो पंचकर्म है, ये ये fatty liver या liver की जो बीमारी है उसमें कौन कौन से पंचकर्म फ़ायदेमंद है या फिर कौन से पंचकर्म कराने चाहिए?
पंचकर्म ये एक आयुर्वेद की विशेषता है और पंचकर्म अगर सही वैद्य के मार्गदर्शन के नीचे हम लोग करते हैं तो मैं ऐसे कहता हूँ कि पंचकर्म से हम लोग हमारे मेटाबॉलिज्म का जो रेट है उसको इम्प्रूव कर सकते हैं, हमारा मेटाबॉलिज्म सुधार सकते हैं। तो उसके लिए पंचकर्म अगर आपको करना है तो बेसिकली मैं जनरली दो हिस्सों में इन पेशेंट्स को बांटता हूँ कि मेरे पास आने वाले जो पेशेंट है, जैसे मैंने देखा कि हमें कुछ हेतु कफ के दिखते हैं और कुछ हेतु पित्त के दिखते हैं। तो शुरुआती दौर में जो लक्षण होते हैं वो मुख्यतः liver में फैट एक्यूमुलेट होना ये कफ से रिलेटेड इवेंट है और बाद में इन्फ्लेमेशन होना ये पित्त से रिलेटेड इवेंट है। तो कफ और पित्त के लिए जो कुछ पंचकर्म किए जाते हैं वो पंचकर्म इसमें फायदेमंद साबित हो सकते हैं। तो कफ के लिए क्या किया जाता है, तो वमन किया जाता है। वमन मतलब पेशेंट को मेडिसिन देके उल्टी करवाना और इन्फ्लेमेशन कम करने के लिए, पित्त कम करने के लिए जो चीज़ की जाती है उसे विरेचन कहा जाता है, मतलब जुलाब की दवाई देना, वो भी उसके लिए सर्टन प्री प्रोसीजर होता है। तो बहुत से लोग कहते हैं कि हमें तो डेली मोशन को होता है, मैं तो दिन में दो तीन बार जाता हूँ, तो मुझे जुलाब की दवाई लेने की क्या ज़रूरत है। ये जुलाब की दवा हम लोग पेट साफ करने के लिए नहीं ले रहे, ये प्लीज़ ध्यान में लेना ज़रूरी है। हम इससे क्या कर रहे हैं कि जो कुछ हमारा लाइफस्टाइल है उसकी वजह से जो कुछ इन्फ्लेमेशन करने वाले घटक या पदार्थ है जिसे हम लोग टॉक्सिन कहते हैं नॉर्मल भाषा में, ये हमारे बॉडी में संचित हो रहे हैं उनको निकालने के लिए इन प्रोसीजर्स का उपयोग होता है। तो वमन और विरेचन इन दोनों को पेशेंट का इवेल्युएशन करते हुए अगर हम लोग करते हैं तो इसका फायदा होता है। दूसरी और एक चीज, तो ऋतु शोधन का भी कंसेप्ट आयुर्वेद में है और उसमें ऐसे है कि सर्टन ऋतु में, मतलब वसंत ऋतु, मतलब ठंडी के बाद का जो ऋतु होता है उस सीजन में हमें वमन करवाना चाहिए ऐसे बताया, क्योंकि तब कफ का प्रकोप होता है, कफ बढ़ता है। और जब बारिश खत्म हो जाएगी और ठंडी शुरू हो होने वाली है, इसके बीच में जो शरद ऋतु का काल होता है उसमें हमें विरेचन करवाना चाहिए। तो जिस पेशेंट की फैमिली में हिस्ट्री है fatty liver की या फिर डायबिटीज की, ऐसे पेशेंट अगर ईयरली हर साल में वसंत ऋतु में वमन और शरद ऋतु में विरेचन करते हैं तो उससे भी उनका जो प्रोग्रेशन है from fatty liver disease to NASH वो कम करने में हमें मदद मिलती है, क्योंकि जो इन्फ्लेमेशन बढ़ाने वाली जो चीज़ें होती है वो इससे कम होने में मदद मिलती है। साथ में बस्ती नाम की जो ट्रीटमेंट होती है, मतलब मेडिकेटेड एनिमा होता है, उसमें बॉडी में जो फैट्स है उसको कम करने वाला, वजन कम करने वाला एक लेखन बस्ती होता है, उसका भी प्रयोग हम लोग कर सकते हैं। लेखन का आयुर्वेद में मीनिंग जो होता है, लेखन को हम लोग राइटिंग समझते हैं, लेकिन आयुर्वेद में जो इसका मीनिंग होता है वो है पतला करना या फिर स्क्रैपिंग करना, शरीर को स्क्रैप करके शरीर को पतला करना, ये जो होता है वो उसका मीनिंग होता है।
स्क्रैपिंग करना।
तो उसका भी उपयोग होता है। तो पेशेंट को देखते हुए पेशेंट की प्रकृति किस तरह से है, उसके में क्या-क्या लक्षण दिखते हैं, उसके हेतु बेसिकली कैसे, इनको स्टडी करते हुए हम लोग उस तरह से पंचकर्म का निर्धारण कर सकते हैं।
सर, आपने पंचकर्म के बारे में बताया कि वमन विरेचन, बस्ती, इस तरह के ट्रीटमेंट से लीवर की बीमारियां, खास करके fatty liver जैसी जो कंडीशन है, ठीक हो सकती है। पर कई बार सर सवाल उठता है कि ठीक है, मतलब पानी पी के उल्टी करना, पानी पी के लूज मोशन या पानी का एनीमा लेने से ही सब ठीक, आप भी तो वही कर रहे हो, तो उसमें फिर पंचकर्म कराने की क्या ज़रूरत? मैं घर पे पानी पी लूँ, उल्टी कर लूँ, लूज मोशन कर लूँ, एनीमा कर लूँ, ठीक हो जाएगा।
पंचकर्म की जो उपयोगिता उपयोगिता है और विशेषता है उसमें कुछ चीज़ें महत्वपूर्ण है जिसके ऊपर हमें ध्यान देना ज़रूरी है। तो जब हम लोग वमन विरेचन जैसे पंचकर्म करते हैं तो ये एक्चुअल प्रोसीजर है उल्टी करवाना या मोशन करवाना। उसके पहले जो करवाया जाता है उसे प्री प्रोसीजर कहते हैं और उसमें हम लोग पेशेंट को मेडिकेटेड घी पिलाते हैं।
fatty liver होके घी पिलाते।
यस एग्जैक्टली, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है कि ऑलरेडी बॉडी में फैट है और आप, आप फैट खिला रहे हैं, तो इसमें क्या होता है कि कम दिनों में हम लोग ज़्यादा मात्रा में घी देते हैं पेशेंट को, जिस तरह से, और उस तरह से क्या होता है कि कम ड्यूरेशन में ज़्यादा मात्रा में घी देने के कारण इसका आयुर्वेद के दृष्टिकोण से हम लोग इसको देखते हैं कि उससे बॉडी में जो टॉक्सिन्स होते हैं वो लूज होते हैं और वो हमारे गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिस्टम में चले जाते चले आते हैं। तो ये आयुर्वेद का सोचने का तरीका है और इसको हम लोग वेरीफाई कर सकते हैं क्योंकि पेशेंट के पहले जो रिपोर्ट थे वो पंचकर्म करने के डेढ़ दो महीने बाद अगर हम लोग उनका रिपोर्ट करते हैं तो उसमें चेंजेस आते हैं, इसके ऊपर रिसर्च भी हो चुका है, ये ऑलरेडी पब्लिश चीज़ें हैं। तो इस तरह से प्री प्रोसीजर करना मतलब एक तरह से प्रैक्टिस करना है। अगर आप नेट प्रैक्टिस नहीं करते हो और आप डायरेक्टली वर्ल्ड कप फाइनल में खेलने चले जाओगे तो आपके सक्सेस होने के चांसेस कितने हैं? शायद एक आध परसेंट। कोई कोई बंदा इतना टैलेंटेड होगा कि वो प्रैक्टिस नहीं करता है लेकिन एक्चुअल मैच में अच्छी तरह से खेल गया। लेकिन अगर आप रेगुलरली प्रैक्टिस करते हो, उसमें फोकस्ड रहते हो और बाद में आप मैच खेलते हो तो आप मैच में ज़्यादा अच्छी तरह से परफॉर्म कर पाओगे, इसके चांसेस बढ़ते हैं। उसी तरह से प्री प्रोसीजर करना मतलब एक तरह की नेट प्रैक्टिस है और वो करने से और एक लाभ ये भी होता है, अगर हम लोग ज़्यादा मात्रा में उल्टी करते हैं तो उसकी वजह से हमें थकावट आना या फिर कभी उल्टी में से खून आना, ऐसे प्रॉब्लम हो सकते हैं। जब हम लोग अच्छी तरह से फैट लेके हमारी पूरी गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिस्टम और हमारा पूरा बॉडी उसको एक तरह से हम लोग उसका ल्यूब्रिकेशन कर लेते हैं, तब जब हम इसकी प्रोसीजर करते हैं एक्चुअल तो हमें तकलीफ कम होती है। और एक चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है पंचकर्म जितनी ही कि पंचकर्म करने के बाद कुछ डाइटरी रिस्ट्रिक्शंस होते हैं और कुछ हमारे रूटीन के ऊपर भी कुछ रिस्ट्रिक्शंस आते हैं जिसे संसर्जन क्रम कहा जाता है कि पंचकर्म करने के लिए आपने जितना टाइम इन्वेस्ट किया है उसका डबल टाइम आपको ये रिस्ट्रिक्शंस फॉलो करने हैं। तो ये भी चीज़ फॉलो करना पंचकर्म के साथ ये भी बहुत आवश्यक है। आजकल कुछ लोग ऐसे करते हैं कि जो आयुर्वेद के नाम पे तीन दिन में ही मैं सब पंचकर्म करवाता हूँ ऐसे ऐड करते हैं। ऐसे लोगों के पीछे हमें नहीं लगना चाहिए। जो शास्त्र में जिस तरह से बताना चाहिए उस तरह से पंचकर्म करवाना अनिवार्य है। और मैं यहाँ पे ये स्पष्ट रूप से कहना चाहता हूँ कि अगर आपका पेशेंट कहता है कि डॉक्टर मेरे मेरे पास इतना समय नहीं है, तो आप उस पेशेंट को कि आप बता दीजिए कि आप बहुत बिजी हो, so you better busy with your problems, हम आपकी ट्रीटमेंट नहीं कर पाएंगे। क्योंकि जिन प्रोसीजर के लिए जितना फोकस रहना और टाइम देना अनिवार्य है, ज़रूरी है, वो देना ही चाहिए। अगर मुझे डेली रूटीन में मेरे वज़न कम करना है तो मुझे अगर उसके लिए वॉकिंग करना है, मुझे उसके लिए अगर जिम जाना है तो उसके लिए मैं किसी आदमी को नहीं रख सकता हूँ कि एक्स वाई जेड आदमी मे, मेरा असिस्टेंट है और मेरी जगह पे जाके वो जिम में मेहनत करके आएगा और मेरा fatty liver कम हो जाएगा, ऐसे होगा नहीं। उसी तरह से जो पंचकर्म की प्रोसीजर होगा होगी उसके लिए भी पेशेंट को अच्छी तरह से सीरियसली रहते हुए अगर वो फॉलो करता है तभी इसके आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे। सो पंचकर्म विथ संसर्जन क्रम is something very much different than only उल्टी करवाना और लूज मोशन वाटर एनिमा लेना या फिर लूज मोशन की दवा लेना।
ठीक। सर, एक और चीज़ आपने अच्छा हुआ ये क्लियर की कि पंचकर्म मतलब केवल पानी पी के उल्टी कर देना और आप सोचो लीवर ठीक हो गया, ऐसा होता नहीं है। हाँ, कुछ लोगों को फ़ायदा मिल जाता है, पर फिर बाकी जितने वो आधे से दो चीज़ दो चार को फ़ायदा और बाकी बीमार होते हैं, ये चीज़ें हम देखने मिलती है। सर, आपने लीवर को रक्ताशय बोला था और पंचकर्म में ही एक ट्रीटमेंट आती है रक्तमोक्षण, तो वो रक्तमोक्षण का क्या रोल है या ब्लड डोनेशन, ब्लड निकालने का क्या रोल है लीवर की बीमारियों में?
रक्तमोक्षण ये भी एक बहुत अच्छी ट्रीटमेंट है और जैसे हमने जैसे आपने सही कहा कि लीवर को रक्ताशय बताया गया है और कामला में भी, जॉन्डिस में भी ऐसे बताया गया है कि अगर हिपेटोमेगाली है तो ऐसे समय में अगर आपको राइट साइड में अगर लीवर आपका बढ़ गया है तो राइट साइड का जो कोहनी होती है वहाँ से आपको खून निकालना चाहिए, वहाँ से रक्तमोक्षण करना चाहिए, ऐसे बताया गया है। और प्लीहा अगर बढ़ गई है तो लेफ्ट साइड से करवाना चाहिए, ऐसे बताए। तो हम लोग fatty liver का पेशेंट है उसका अगर रक्तमोक्षण करवाना है तो हम लोग राइट साइड से उस खून को निकालेंगे। तो ये एक बात यहाँ पे क्लियर हो गई। साथ में जब हम लोग ऐसे है कि अब मैं इसको इस तरह से बताना चाहूँगा कि इससे क्या होता है कि जब सपोज कोई पेड़ हमने छोटा सा लगाया है हमारी गैलरी में और वो अच्छी तरह से बढ़ नहीं रहा है, तब हम लोग क्या करते हैं कि उसको थोड़ा सा काटते हैं। काटने से क्या होता है कि उसको नए जो पत्ते हैं वो उसको आने लगते हैं और वो वाप, वापस एक बार हरा भरा हो लगता है, वापस तरोताज़ा हो जाता है। उसी तरह से जब हम लोग इस रक्तमोक्षण के लिए भी प्री प्रोसीजर है, उसके लिए उससे पहले भी पेशेंट को हम लोग घी पिलाते हैं और एक स्पेसिफिक डाइट देने के बाद हम लोग उनका खून जो होता है वो निकालते हैं और वो सर्टन क्वांटिटी में खून वहाँ से निकाल निकलने के बाद शरीर में जो नया ब्लड होता है वो तैयार होने की जो प्रोसेस होती है वो बूस्टअप हो जाती है और उससे डिजीज कम होने में फायदा होता है। तो रक्तमोक्षण वो भी स्पेशली शरद ऋतु में किया जाता है और आयुर्वेद में ऐसे बताया जाता है कि शरद ऋतु में स्वभाव से ही, मतलब नेचुरली हमारा रक्त जो है वो दूषित होता है। तो अगर आपको fatty liver है या नहीं है, फिर भी अगर आप स्वस्थ हो और आपको आपका स्वास्थ्य कायम रखना है तो नॉर्मल पेशेंट को भी शरद ऋतु में अगर वो रक्तमोक्षण करता है तो उससे उसका स्वास्थ्य बना रहने में मदद मिलेगी।
सर, ये तो पंचकर्म हुए। एक और हम सर कई बार चीज़ें सुनते हैं कि लोग बोलते हैं कि उनको लीवर में पीलिया, पीलिया जो जॉन्डिस जिसको बोलते हैं वो लीवर की बीमारी है, और लोग बोलते हैं नाक में औषधि डालने से उनका पीलिया या जॉन्डिस ठीक हो जाता है। तो क्या लीवर की बीमारियों में नशे का भी कुछ रोल है? जैसे आपने क्रोध भी एक फैक्टर बताया था लीवर ख़राब होने का।
तो नस्य का रोल होता है और उससे कुछ हद तक बिलीरुबिन कम होने में मदद भी मिलती है, लेकिन सिर्फ नस्य करेंगे और बाकी की कुछ चीज़ें नहीं करेंगे तो ये भी अप्रोच उतना सही नहीं है। कटुतुम्बी नाम की एक वनस्पति होती है और उसका अगर रस निकाल के हम लोग नाक में डालते हैं तो पेशेंट को नाक से जो सिक्रीशंस आते हैं उसमें उसका बाइल जो होता है, पित्त जो बढ़ा हुआ होता है वो निकलने लगता है और उसका liver में जो ओवरलोड हो गया है बाइल का वो कम होने में मदद मिलती है। लेकिन साथ में जो डाइटरी रिस्ट्रिक्शंस है, बाकी सब चीज़ें, ये भी करना बहुत आवश्यक है। सिर्फ नस्य करेंगे और ये ठीक हो जाएगा ऐसे नहीं है। ये एक्चुअली देखेंगे तो ये पीलिया की ट्रीटमेंट है। अगर उसको हम लोग fatty liver से रिलेट करेंगे तो fatty liver में ऐसा फ़ायदा नहीं होगा, लेकिन हाँ, किसी को जॉन्डिस अगर है, पीलिया अगर है, तो इस ट्रीटमेंट से उसको फ़ायदा हो सकता है, प्रोवाइडेड बाकी की भी जो सब डाइटरी रिस्ट्रिक्शन और ट्रीटमेंट है वो उसको फॉलो कर रहा है।
ये तो बात थी सर पंचकर्म की। अब आते हैं जो लोगों का फेवरेट होता है शमन चिकित्सा, और डॉक्टर्स को भी पसंद होता है कि औषधि दे दो, ठीक कर दो। और कई सारे लोग सर ये सोचते हैं कि कुछ घर घूती उपाय। पहली बात तो मैं ये पूछना चाहूँगा कि क्या fatty liver और liver के लिए आयुर्वेद में औषधियाँ बोली हैं, और अगर बोली हैं तो कौन सी उनमें से घरेलू चीज़ें हैं जो लोग अपने घर पे कर सकते हैं एज अ सेफ मेडिसिन के तौर पे?
तो जैसे हमने देखा कि fatty liver, ये आज हमें पता चला है कि इस तरह से fatty liver होता है, उसके लक्षण से मिलने जो, जो मिलते जुलते व्याधि है उनको उनको हमने स्टडी किया आयुर्वेद के माध्यम से, जैसे प्लीहोदर उससे काफ़ी हद तक मिलता है, और यकृत इस अवयव का अगर रक्त से संबंध है तो रक्त को दूषित करने वाली चीज़ें फैट, liver में फैट भी बढ़ाएंगी, ऐसे सोचते हुए तो हम लोग प्लीहोदर में जो अलग अलग दवाएं का प्रयोग किया गया है, कामला में जिन अलग अलग द्रव्यों का प्रयोग किया गया है, तो ऐसे हम लोग समझ सकते हैं कि ये सब द्रव्य जो होते हैं वो रक्त धातु के ऊपर और यकृत के ऊपर काम कर सकते हैं। तो इस तरह से विचार करते हुए हम लोग fatty liver या फिर liver रिलेटेड और भी जो कुछ बीमारी है उनकी चिकित्सा आयुर्वेद के दृष्टिकोण से कर सकते हैं। तो ये एक बात हो गई। दूसरी और एक चीज़ आपने बताया कि घर पे ही हम लोग कुछ चीज़ें कर सकते हैं क्या, तो यह आयुर्वेद की विशेषता है कि आयुर्वेद ऐसी चीज़ें बताता है कि कुछ स्मॉल रेमेडीज जो अगर आप उसके लिए आपको डॉक्टर की सलाह हर टाइम ज़रूरी हो ऐसे नहीं है, और ऐसी स्मॉल रेमेडीज़ की जिनके बाय एंड लार्ज कोई साइड इफेक्ट आपको नहीं होंगे, ऐसे स्मॉल स्मॉल रेमेडीज़ आप कर सकते हैं। तो उसमें कुछ चीज़ें ऐसी होती है कि हमें भृंगराज नाम की एक वनस्पति पता है जिसको हम लोग माका कहते हैं।
जी।
तो माका जो होता है वो बालों के लिए अच्छा है, ये हमने सुना होगा, लेकिन भृंगराज यह वनस्पति हमारे liver के लिए भी बहुत अच्छी है। हाँ, तो आयुर्वेद की एक बहुत फेमस दवा है सूतशेखर रस, जो पित्त की दवा के नाम से फेमस है, उसमें भी भृंगराज रस का प्रयोग किया गया है। तो भृंगराज ये liver के लिए एक बहुत अच्छी दवा है और उसका fatty liver में उपयोग हम लोग कर सकते हैं। भृंगराज आपको मिल भी जाता है, उसका अगर रस है वो अगर हम लोग टेन फिफ्टीन एम एल इतनी मात्रा में अगर तीन हफ्ते से लेकर एक एक महीने तक लेते हैं तो उससे fatty liver कम होने में हमें मदद मिल सकती है, तो उसका प्रयोग हम लोग कर सकते हैं। उसी तरह से मैंने गुडुची के बारे में बताया था, गुडुची एक बहुत अच्छी ड्रग है और गुडुची ये जो ड्रग है वो liver को स्वस्थ बनाने के लिए बहुत अच्छी है। और साथ में जो मैंने थोड़ी देर पहले बताया था कि fatty liver के पेशेंट को आलस्य लगता है, उसको अंदर अंदर बुखार है, बदन टूट रहा है ऐसे लगता है, तो ऐसे लक्षण जो है वो गुडुची से बहुत अच्छी तरह से कम हो जाते हैं। तो गुडुची अगर आपको फ्रेश मिलती है तो नथिंग लाइक it, उसका प्रयोग हम लोग कर सकते हैं, उसका रस निकाल के उसका प्रयोग कर सकते हैं, या फिर गुडुची का चूर्ण जो होता है वो दो से ढाई ग्राम की मात्रा में दिन में दो बार अगर हम लोग लेते हैं तो इसका प्रयोग हम लोग लंबे ड्यूरेशन तक कर सकते हैं, 45 days 60 days there is no problem. और एक चीज़ है जो फैट कम करने में मदद करती है जिसके बारे में मैंने बताया था, वो था छाछ या तक्र। इस तक्र के साथ अगर हम लोग हरितकी नाम की, मतलब जिसे हरड़ा कहा जाता है, उसका हरड़ का सेवन अगर हम लोग करते हैं तो उससे भी फैट कम होने में मदद मिलती है।
कितनी मात्रा?
लगभग ढाई से तीन ग्राम हरड़ अगर हम लोग छाछ के साथ लेते हैं, दिन में एक ही बार इसे लेना है, प्रिफरेबली आप इसको मॉर्निंग एम्प्टी स्टमक लीजिए, नहीं तो शाम को लीजिए। शाम को जब अगर आपका खाना हो चुका है, उससे चार घंटे बीत जाने के बाद शाम को चार, साढ़े चार, पाँच बजे ये आप लीजिए तो ये अच्छी तरह से आपको फ़ायदा करेगा। और एक जो दवा है जो उसमें कारगर साबित होती है लेकिन उसका प्रयोग कॉशियसली करना चाहिए, वो दवा है गोमूत्र। गोमूत्र ये एक बहुत अच्छी दवा है जिसका प्रयोग हो सकता है, लेकिन गोमूत्र का प्रयोग फर्स्ट थिंग लॉन्ग टर्म नहीं करना है। जिन लोगों की पित्त प्रधान प्रकृति है, जिन लोगों को उष्णता सहन नहीं होती है, जो जिन लोगों को बार बार मुंह में छाले आते हैं, जो लोगों धूप सहन नहीं कर सकते, जिन लोगों को बार बार ज़्यादा भूख लगती है, ऐसे कुछ लक्षण पित्त प्रकृति के लोगों के होते हैं, ऐसे लोगों को गोमूत्र नहीं देना चाहिए। लेकिन जो पेशेंट कफ प्रकृति या कफ वातज प्रकृति के हैं, ऐसे पेशेंट कम मात्रा में ऑलमोस्ट 10 टू 15 ml इतनी मात्रा में गोमूत्र डेली ले सकते हैं। ये भी ज़्यादा से ज़्यादा आपको 45 डेज तक लेना है, उसके बाद आपको इसका प्रयोग बंद करना है। वापस 3-4 महीने रुक के आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, उससे भी आपको जो liver में आपके फैट है वो कम करने में मदद मिलेगी। और एक जो बहुत अच्छी दवा है जिसके बारे में मैंने पहले भी बताया था वो है, और जिसके बारे में by and large there is no restriction and that that is हल्दी और आंवला।
हल्दी एंड आंवला।
हल्दी एंड आंवला जब आपको वो फ्रेश मिलेगा तब आप उसको फ्रेश खाइए। आंवला और हल्दी की चटनी बना के आप उसको खा सकते हैं, या फिर आंवला हल्दी और उसमें मसाले की और कुछ चीज़ें और तिल का तेल, ऐसे अचार बना के आप उसको खा सकते हैं।
तो वो भी आपके लीवर के लिए अच्छा होगा। या फिर आंवला और हल्दी अगर आपको फ्रेश नहीं मिल रहे तो उनका ड्राई पाउडर लेके आप उसका भी प्रयोग कर सकते हैं, या फिर आप हल्दी लीजिए, समझो आपने आधा किलो एक किलो हल्दी ली और आपने दो किलो आंवले का रस निकालना है आपको। एक किलो आंवले से लगभग आधा लीटर से लेकर 600 ml इतना रस निकलता है, मतलब एक लीटर आंवला से हमें 500 ml रस मिल गया। तो दो किलो आंवला से हमें लगभग एक लीटर सवा लीटर इतना रस मिल जाएगा। तो आंवले का रस हम निकालेंगे और उसमें हम लोग ये हल्दी डालेंगे, इसकी एक पेस्ट बन जाएगी। इसको धूप में सुखाना है और धूप में ये एक बार अच्छी तरह से सूख जाएगी तो इस पाउडर को एयर टाइट कंटेनर में रखना है और दो दो ग्राम दिन में दो बार इस तरह से अगर हम लोग इस पाउडर को लेते हैं तो ये प्रमेह के लिए बहुत अच्छी दवा है। उसी तरह से fatty liver के लिए भी एक बहुत अच्छा टॉनिक है, ऐसे हम लोग कह सकते हैं। और आंवला के बारे में बताया गया है कि रीजनरेशन करना ये आंवला के एक महत्वपूर्ण गुण है और रीजनरेशन होना ये लिवर टिश्यू का एक बहुत बड़ा गुण है। इसके बारे में एक छोटी सी स्टोरी है। जैसे हमारी माइथोलॉजी है, हमारी कुछ जैसे पौराणिक मान्यता है, वैसे ग्रीक की भी एक माइथोलॉजी है। तो उसमें एक स्टोरी है कि अग्नि जो है, अग्नि के ऊपर पहले अग्नि ह्यूमंस को एक्सेसिबल नहीं था, अग्नि के ऊपर सिर्फ भगवान की सत्ता थी पहले। जिस तरह से हम लोग बोलते हैं कि गंगा जी जो थी पहले स्वर्ग में थी, उसके बाद भगीरथ भगीरथ ने तपश्चर्या की और वो गंगा को धरती पर ले आए। उसी तरह से अग्नि पर भगवान की सत्ता थी और प्रोमेथियस नाम का एक आदमी था, प्रोमेथियस नाम का एक आदमी था जिसने स्वर्ग से अग्नि चुराई। ये ग्रीक माइथोलॉजी की कथा है। उसने स्वर्ग से अग्नि चुराई और वो धरती पे ले आया और वहां से फिर इंसान को अग्नि का पता चल गया या अग्नि का इन्वेंशन हुआ, ऐसे ग्रीक माइथोलॉजी मानती है। तो ये चीज उसने भगवान को न बताते हुए की, इसलिए भगवान ने फिर उसको दंड दंडित किया, उसको सजा दी कि एक चील होगी वो आएगी और उसको शायद वो ग्रीक जो भगवान थे वो भी बॉलीवुड की पिक्चर देखते थे कि जिसमें बॉलीवुड में जैसे कहता है कि मैं तुझको तड़पा तड़पा के मारूंगा, तो उस तरह से उसने क्या किया, इस ये जो प्रोमेथियस था उसको लोहे की सली से उसके हाथ बांध दिए और उसको एक पत्थर पे लिटा दिया और उसको कहा गया कि एक चील आएगी हर दिन, वो तेरा लीवर खा जाएगी और धीरे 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 तेरा लीवर खत्म हो जाएगा और तू मर जाएगा। तो जैसे सुबह होती थी, सूरज उगता था, वो ईगल वहां पे आती थी and that eagle used to eat इस प्रोमेथियस का जो लीवर था वो खाती थी और शाम होने के बाद वो चली जाती थी। वो पार्टी वार्टी लेट नाइट नहीं करती, तो शाम होने के बाद वो बेचारी चली जाती थी और सुबह वापस आती थी। सुबह वापस आने के बाद वो देखती थी कि रात पहले दिन उसने जितना लीवर खाया था वो वापस बन गया।
तो इस तरह से यह हो गया कि वो liver बार बार रीजनरेट कर कर रहा था। तो ग्रीक पैथोलॉजी की ये कथा बताती है कि liver में बहुत अच्छी रीजनरेशन की कैपेसिटी है और इसलिए जब liver ट्रांसप्लांट करते हैं तो एक आदमी जो होता है, तो किडनी ट्रांसप्लांट के बारे में हमें पता है कि इंसान को दो किडनी होती है, तो एक किडनी जो होती है वो डोनर दूसरी जो पेशेंट को किडनी नहीं है उसको दे देता है और एक किडनी पे ये जिंदा रहता है। लेकिन liver ट्रांसप्लांट में क्या होता है कि liver का एक पार्ट निकालते हैं काट के, और जिस आदमी ने दूसरे आदमी को liver दे दिया है इस आदमी का liver वापस बन जाता है पहले आदमी का, और दूसरे आदमी को भी liver मिल जाता है। तो ये एक ही ऑर्गन हमारे बॉडी में ऐसा है जो खुद को रीजनरेट कर सकता है। और आयुर्वेद की बहुत सी दवा इस प्रिंसिपल पे काम करती है जिसे हम लोग रसायन औषधियां कहती है, जो liver रीजनरेशन को प्रमोट कर सके। और ऐसी दवाइयों में एक सर्वश्रेष्ठ औषधि मेरा मानना ये है, मेरा मानना है कि वो आंवला है, क्योंकि आयुर्वेद कहता है कि आंवल की वयस्थापना नाम, आम, आंवल की बढ़ती उम्र को बढ़, कम करने वाली है, आपको यंग रखने वाली है। और अगर आपकी सेल्स ग्रो होती रहेंगी, हमेशा ग्रो होते रहना, ये एक तरह से यंग एज का एक एग्जाम्पल है या फिर उसका एक कार्डिनल सिम्टम है, ऐसे हम लोग बोल सकते हैं। तो आमलकी ये काम कर सकती है। एट द सेम टाइम आमलकी रक्तपित्त की भी बहुत अच्छी दवा है। रक्तपित्त प्रमेहेषु विशेषेण आमलकी फलम। तो प्रमेह, तो यहाँ पे हमने देखा था प्रमेह मतलब जिसको हम लोग डायबिटीज कह सकते हैं, वो लक्षण fatty liver में दिखते हैं। रक्तपित्त मतलब बॉडी से खून जाना, तो एग्जैक्टली liver खराब हो जाने के बाद जो क्लॉटिंग फैक्टर कम हो जाते हैं और उसकी वजह से ब्लीडिंग हो सकता है, वो उसकी अच्छी दवा है।
तो आपने liver खराब होने के।
आमल की बहुत अच्छी विटामिन सी का सोर्स है और विटामिन सी के कारण ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस कम होता है और इन्फ्लेमेशन कम होता है, ये हमने देखा है। तो अगर हम लोग हमारे diet में आमलकी का समावेश करते हैं तो हम लोग बहुत अच्छी तरह से इसको कम कर सकते हैं, ऐसे लगता है। तो ये ऐसे ही कुछ दवाएं जो वेरी इजीली अवेलेबल है, तो इनका अगर हम लोग प्रयोग करेंगे तो हम लोग काफ़ी अच्छी तरह से इसको टैकल कर सकते हैं। और साथ में आपको आयुर्वेदिक दवा लेनी है तो कहीं भी दुकान में जाके आरोग्यवर्धिनी ले ली या फिर और कोई दवा ले ली, केमिस्ट ने बता दिया ले ली, इस तरह से दवा नहीं लेनी है, आयुर्वेदिक दवा लेनी है तो उसके बारे में पूरा साइंस होता है। इसके लिए आपको आयुर्वेदिक डॉक्टर के पास जाना चाहिए और वो डॉक्टर आपको जिस डोज में, जिस अनुपान के साथ, जिस ड्यूरेशन के लिए वो दवा लेने के लिए बोलेंगे, उतने ही ड्यूरेशन में आपको लेना चाहिए, because self medication is dangerous.
हाँ, ये प्रैक्टिस सर हम बहुत बहुत बार देखने हमें मिलती है कि लोग ऐसे ही लेके कुमारी आसव, पुनर्नवा मंडूर, आरोग्यवर्धिनी, फल त्रिकादि और ऐसी कई सारी दवाइयाँ हैं जो लंबे टाइम तक खाते रहते हैं। तो क्या इन दवाइयों के नुकसान के कारण भी लीवर ख़राब हो सकता है?
इन देखो, जिस चीज़ को इफेक्ट है उस चीज़ को साइड इफेक्ट भी हो सकता है। अब एक चीज़ ये बहुत अच्छी है कि आयुर्वेद की दवा जो होती है ना, वो एक मॉलिक्यूल पे निर्भर नहीं करती है। एलोपैथी की दवा हम लोग जो देखते हैं तो हम लोग क्रोसिन की गोली खाते हैं, लेकिन उसके अंदर जो मॉलिक्यूल होता है वो पैरासीटामोल होता है। तो आयुर्वेद की दवा जो होती है उसमें एक सिंगल मॉलिक्यूल नहीं होता है, इसलिए वो उतना एकदम तुरंत परिणाम नहीं करती है, और इसलिए तुरंत परिणाम नहीं करती है, इसलिए उतना बड़ा दुष्परिणाम भी नहीं करती है। तो ये एक तरह से सिनर्जी के ऊपर काम करने वाला आयुर्वेद का शास्त्र है। तो आयुर्वेद की जो दवा होती है, समझो आपने गुडुची जैसी चीज ले ली तो उसमें बहुत से अलग अलग एक्टिव प्रिंसिपल्स है, उसमें एक ही काम करेंगे। गुडुची से आपने एक कोई तत्व निकाल लिया और उसका प्रयोग आपने करना शुरू कर दिया तो उसके साइड इफेक्ट आपको ज़्यादा दिखने को मिलेंगे, गुडुची के साइड इफेक्ट आपको नहीं दिखेंगे। लेकिन जैसे मैंने कहा कि जिस चीज़ को इफेक्ट है उसका साइड इफेक्ट भी है, तो कुछ साइड इफेक्ट आपको दिख सकते हैं, इसलिए यह बहुत ज़रूरी है। भला वो साइड इफेक्ट उतने तीव्र नहीं होंगे, लेकिन आपको ये ध्यान में रखना ज़रूरी है कि आप एक दवा ले रहे हैं और आयुर्वेद कहता है कि दवा जो होती है वो पोटेंसी से, मतलब वीर्य से काम करती है, तो उसकी पोटेंसी अगर अलग किस अलग डायरेक्शन में चली जाएगी तो उसकी वजह से आपको प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे हमने नीम के बारे में देखा था, तो नीम तो एक बहुत कॉमन दवा है, लेकिन ज़्यादा मात्रा में नीम खाने से भी पौरुषत्व कम हो जाता है, स्पर्म काउंट कम होने लगता है। तो इसलिए हमें कोई भी दवा हम अगर हमें लेनी है तो सेल्फ मेडिकेशन करने से अच्छा डॉक्टर के परामर्श से दवा ले, डॉक्टर के गाइडेंस से दवा ले, जिससे हम लोग उसके सिर्फ फायदे ले पाएंगे और साइड इफेक्ट से बच पाएंगे।
सर इतनी सारी बात होने के बाद अब कुछ लास्ट थोड़े से डाउट और बचते हैं, जैसे कि कई लोग बोलते हैं डॉक्टर कई बार दवा बता देते हैं, सब कुछ बता देते हैं, पर खाने पीने के बारे में नहीं बताते। तो कुछ खान पान के बारे में कुछ अगर आप जो fatty liver के पेशेंट्स जो हैं वो भी, और जो ये चाहते हैं कि उनको कभी fatty liver ना हो, वो कौन से खान पान की चीज़ों का ध्यान रखें, अपनी Diet में वो चीज़ें इंक्लूड करें, वो बताइए।
ओके, इसके बारे में काफ़ी चर्चा हो चुकी है, फिर भी कुछ जिसको टेक होम मैसेज कहेंगे इस तौर पे मैं कुछ चीज़ें बताता हूँ। तो पहली चीज़ जो है कि जैसे मैंने बताया था हम लोग क्या खाते हैं, इसके साथ ये भी इम्पोर्टेंट है हम लोग किस समय पे खाते हैं। तो जैसे मैंने कहा कि आप आइडियली दिन में दो ही बार खाओ। ब्रेकफास्ट अगर आपको करना ही है तो ब्रेकफास्ट आपका ऐसा होना चाहिए जो पचने में हल्का हो, जो ज़्यादा कैलोरी वाला न हो। आपको प्रोटीन खाना ज़रूरी है, प्रोटीन बॉडी के लिए अच्छे है, लेकिन वो एक्सेस भी नहीं खाने चाहिए। एनिमल ओरिजिन का प्रोटीन है, मतलब जो फिश हो गया, एग्स हो गए या फिर नॉनवेज हो गया, इसको आप कम से कम कंज्यूम कीजिए। नेचुरली मिलने वाला जो प्रोटीन है, जो बेसिकली हमें दालों से मिलता है, जो अलग अलग जिनको हम लोग मिलेट्स कहते हैं, उनमें भी काफ़ी अच्छी मात्रा में मिले प्रोटीन्स होता है। जैसे फॉक्सटेल मिलेट हो गया, ब्राउन टॉप मिलेट हो गया, इनमें अच्छी खासी मात्रा में प्रोटीन होते हैं, तो उनका प्रयोग हमें करना चाहिए। जैसे मैंने बताया था कि ब्रेकफास्ट के लिए आप पॉप्ड या पफ जवार हो गया या फिर खमीर हो गया, इसका प्रयोग मैंने बताया था। फल के बारे में अगर कहेंगे तो दाड़िम हो गया, आंवला हो गया, ऐसे जो फल है वो ज़्यादा अच्छे हैं। साथ में ये जो होता है हम लोग कहते हैं पपीता जो होता है, उसका भी प्रयोग हम लोग कर सकते हैं सकते हैं क्योंकि वो पाचन के लिए अच्छा है, तो इनका प्रयोग करना चाहिए। ज़्यादा सीडेंटरी नहीं रहना चाहिए, खुद को एक्टिव रखना चाहिए। ऐसे नहीं है कि थर्टी मिनट्स दिन में एक्सरसाइज कर लिया तो बाकी टाइम पे मैं आराम से रह सकता हूँ, ऐसे भी नहीं है। कंटिन्यूस एक जगह पे बैठना नहीं है, कुछ ना कुछ पंद्रह बीस मिनट बाद आप एक पाँच सॉरी एक लगभग एक आधे घंटे बाद आप पाँच मिनट का ब्रेक लीजिए या फिर एक डेढ़ घंटे कंटिन्यूस काम करके आप पंद्रह मिनट का ब्रेक लीजिए। उसमें आप अपने बॉडी की कुछ ना कुछ अगर मूवमेंट करते रहते हैं तो उससे भी इस चीज़ में फ़ायदा होता है। रात का खाना जल्दी खाना चाहिए, ये भी चीज़ इंपॉर्टेंट है। और एक बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि बहुत से लोग वज़न कम करना है ये जब सुनते हैं तो वो तुरंत वज़न घटाना शुरू कर देते हैं और रैपिड वेट लॉस उनका होता है। मतलब एक महीने में वो सात आठ नौ किलो इतना वज़न घटा लेते हैं। वो क्या करते हैं कि एक ही तरह का डाइट करते हैं, फिर सिर्फ एक दिन अगर उन्होंने सिर्फ टोमेटो खाया तो टोमेटो ही खाते हैं, एक दिन अगर कुकुम्बर खाया तो वही खाते हैं, या फिर अलग अलग ड्रिंक्स लेते रहते हैं। तो इस तरह से वेट लॉस अगर हम लोग करेंगे तो fatty liver कम नहीं होगा, रादर fatty liver और बढ़ेगा।
ओहो।
So rapid weight loss is not indicated in case of a fatty liver. तो fatty liver के पेशेंट्स में जो वेट लॉस होना चाहिए that should be slow weight loss. एक महीने में आपको तीन चार किलो से ज़्यादा वजन नहीं घटाना है, क्योंकि अगर हम लोग ज़्यादा मात्रा में वजन घटाते हैं तो उससे बॉडी में फैट्स रिलीज होते हैं और ये फैट्स रिलीज होके वापस हमारे liver में जाते हैं और fatty liver बढ़ता है। तो आपको वज़न कम करना है। स्पेशली जो यंग फीमेल्स है, इनको मैं ये चीज़ बताना चाहूँगा कि वो बहुत जल्दबाजी में होती है वज़न कम करने के, तो इस चीज़ के बारे में हमेशा ध्यान में रखें। और एक महत्वपूर्ण चीज़ जो मैंने बताई थी कि जो मधुरता है या जो स्वीटनेस है वो हमारे ज़बान में होने चाहिए, बॉडी में होने से अच्छा ज़बान पे मिठाई मीठापन होना ज़्यादा महत्वपूर्ण है।
बिल्कुल सर, और आपने बहुत ही आज कमाल की चीज़ें बताई fatty liver के बारे में कि कैसे हमने अपनी लाइफस्टाइल हम शुरू किए थे भाकरी से, कैसे हम वड़ा पाव पे आ गए, कितनी शुगर खाने लग गए और fatty liver क्या ऐसा नहीं, कई सारे लोगों को लगता है बस दारू से हो सकता है, दारू के अलावा भी आज हमने लगभग दो से ढाई तीन घंटे तक इसी टॉपिक पे बात की। तो उम्मीद है आप में से ऐसे लोग जो सोच रहे थे कि लीवर क्यों इतना ख़राब हो रहा है, उनको कई सारी खास जानकारी मिली होगी। सर का विशेष रूप से धन्यवाद कि आज वो हमारे यहाँ पर आए और इतनी कमाल की जानकारी दी। उम्मीद है कि सर फिर से आएंगे और आपके अगर कुछ डाउट होंगे fatty liver से, शायद किसी के बचे नहीं होंगे पर फिर भी कुछ डाउट रहा तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगली बार मिलेंगे किसी और नए वक्ता के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।